सर रिवीजन ये फाइनल का हाँ जी और सर कौन सा चैप्टर है इसका आपको बहुत दिनों से इंतार का फॉर एक्स बहुत सारे बच्चों की रिक्वेश्ट आई है कि सर जैसा फॉर एक्स जो है न वो थोड़ा स्लो चलना इट मेंस ठीक है रिविजन है अपनी जगा ठीक है पर सर कोशिस करना कि उतना फास्ट ना करवाए जितना बाकी टॉपिक्स करवाए है क्योंकि फॉर एक्स के कंपारि आने के भी चांसेज है फोड़ा स्लोच चलेंगे ट्रिक बताती हुए चलोगे तो ज्यादा अच्छा ठीक है तो फॉर एक्स स्टार्ट करें बिना टाइम बरबात करें मेरे खेल से कॉपी आप खोल लीजे क्योंकि आपकी कॉपी में ही लिखा हुआ है सब कुछ फॉर एक्स में हमको क्या-क्या पढ़ना था या सोरी क्या-क्या पढ़ा तो सर्फ फॉर एक्स में बेसिक्स जो है ये सबसे ज़्यादा इंपोर्टन्ट में इसलिए कहूंगा कि इन बेसिक्स की वज़ह से ही ये सारी कोशन हो बेसिक्स इंपोर्टन्ट इसके अलावा और भी बहुत ज़्यादा सर पिछले attempt में question आया था हाँ ची कहां से question आया था question आया था cancellation तो cancellation भी important है हमारे लिए ऐसा नहीं है कि पिछले attempt में आया था तो नहीं आ सकता आ सकता और सर श्टार्ट करें और अच्छा question आया था इस attempt में जो पहले गया है और उसमें option का ही question था कि हां और उसमें call और put दोनों को use करके मतलब call option writer भी बनना था उससे कैसे hedge किया जाया नया question था वो तो यहां discussion नहीं होगा तो question paper के साथ में discuss करूँगा अभी जो बात करें वो forex की forex में सबसे पहले basics और सर basics में क्या है action rate क्या होता यह मैंने बताया यह आपके किसी काम का नहीं है हाला कि आपको पता है कि दो तरह से quote किया जाता है action rate एक होता है direct quote और एक होता है indirect quote कि अगर हम इंडिया में हैं हम इंडिया के रहने वाले हैं तो foreign currency per unit इसको base currency बोलते है foreign currency per unit पराबर कितना रुपए है मतलब एक unit कितने रुपए का आएगा एक dollar कितने रुपए का आएगा एक pound कितने रुपए का आएगा तो यह कौन सा है यह direct quote indirect quote क्या होता था indirect quote में हम रुपीज को इदा लिखते हैं हम कहते हैं एक रुपए में कितना foreign currency आएगा इसको खेते हैं indirect quote हाला कि हम भी जानते हैं अब रुपीज पर डॉलर है 83.25 और अगर डॉलर पर रुपीज करना है तो sir हम इसको one से divide कर देते हैं यह simple सा rules है कुछ बताने वाली बात नहीं थी दूसरा जो topic है हुआ है conversion of currency this is most important इसके बिना आपका Forex हो ठीक है ज़र conversion of currency क्या है पर simple सा है simple सा आता भी है एक बार revise हो जाएगा suppose यार रुपीज पर डॉलर दिया है 84.275 और पूछा जारा 1000 डॉलर कितने गाएगा तो rules simple सा मैंने बताया हूँ हाला कि आपका common sense आप अपने पास में रखो simple सा rules है अगर इसको convert करना है सर ये कौन सा है ये dollar है और base currency भी dollar है it means dollar है इसी को convert करना और dollar का ही rate दिया तो सिधा multiply हो जाएगा नहीं तो divide होगा पर एक हाल से याद आ रहा होगा dollar ही दिया है और dollar का ही rate दिया तो सिधा 1000 into multiply है पर अगर यहां dollar देता और यहां rupees देता तो फिर क्या हो जाएगा divide that's it this is most important most important चाहो तो बच्चो वाला काम कर लो नहीं सर पहले हम one से divide करके rate में को convert कर देंगे it means कुछ बच्चे बुलते सर डॉलर है तो पहले हम ऐसा कर लेंगे कि हम dollar rupees का rate बना लेंगे ऐसा कुछ करेंगे तो भी यह वैसा नहीं करवा ना simple तरीके से मैं करवा okay तो सर 1000 एक हजार इंटू मैंने यहां लिखा नहीं है पर आप भी जानते dollar 1000 इंटू 84.75 ठीक है सर यूरो पर डॉलर दिया है यहां currency कौन सी डॉलर पर यहां कौन सा है सर यूरो को convert कर आना पर यूरो का ही rate होना चीए rate किसका है डॉलर का तो divide अब होगा यूरो थाउजेंट डिवाइड बाइड होगा 1.124 बिल्लकुल सिंपल सी बात है वही मैंने यहां लिखा हुआ है प्लीज यह बहुत ज्यादा important है इस पर practice मैंने करवाए हूँ पर मैं अभी यहां practice करवाने के लिए नहीं आया हूँ मैं आपको याद दिलाने के लिए आया हूँ कि divide कैसे करना आदे से ज़्यादा बच्चे divide multiply में गलती कर देते हैं प्रेक्टिस करवाए हूँ डॉलर है डॉलर की इद दिया multiply है रुपीज दिया है और डॉलर दिया है तो divided 50 है divided भाई पाउंड दिया डॉलर दिया है डिवाइट रुपीज दिया रुपीज दिया multiply तिम्पल है सिंपल है ओके सर यहां दिक्कत होती है मतलब यार मतलब है ऐसे दे देता USD पर INR इसको आप ISO कोड़ बोल दीचिए जनरली जब ऐसे दिया रहता है तो हम इसको वन नहीं मानते हम इसको वन मानते जनरली मतलब इसमें खेल हो सकता है जनरली हम इसको वन मानते पर common sense एक बार यूज कर ले तो फिर पर इसको हम जब लिखेंगे न तो simple language में लिखेंगे simple language हमारी क्याइसर ये 1 है तो हम इसको रुपीज पर डॉलर ऐसा करके लिखेंगे मतलब यार 1 है तो 1 हम symbol में लिखते तो 1 इधर ही लिखते है जब भी ऐसा आएगा भाई सीधा मत कर देना ने तो परिशान हो जाओगे इसको 1 है तो इसको मैंने घुमा दिया अब देखो ये डॉलर है ये रुपीज मैंने कहा common sense यूज सर आई एन आर जी बीपी 94.75 और सर आपने बोला कि इसको 1 मान अगर हम इसको 1 मानते तो पाउंड पर रुपीज हो गया मतलब एक रुपए में 94 पाउंड ऐसा तो होई नहीं सकता तो मैंने कहा common sense यूज करना पड़ेगा I.C.A.I. ने एक दो कोश्चन में इसको ऐसा तो दिया पर इसको 1 मान के काम किया तो सर हमको आपको कुछ चीज़े याद रखनी पड़ेगी अच्छा सर मतलब सर ये दिया क्या है ये दिया है रुपीज पर पाउंड और पाउंड का ही रेट दिया तो मल्टिप्लाई हो गा बस ये धोका है इससे बचना सर याद कौन सी करेंसी भी आप देखो ना कि कौन सी करेंसी महगी है सबसे सचता ये उससे उपर रुपीज उससे उपर डॉलर उससे उपर यूरो और उससे महगा पाउंड हलाकि डॉलर और यूरो में उल्टा से लेकिन जनरल ही ऐसा होता है तो आपको क्या याद रखना पड़ेगा एक बात याद रखनी पड़ेगी कि आप जब पाउंड पर रुपीज लिख रहे हैं मतलब एक रुपए में 94 पाउंड तो आपको पता होना चाहिए कि एक रुपए में 94 पाउंड आई ही नहीं सकता फिर आपको सोच समझ के क्या करना पड़ेगा रुपीज पर पाउंड लेगा फिर आपको दिमाग चलाना पड़ेगा और आपको एक पाउंड में ज्यादा रुपए आएगा और सर्क इतनी करेंसी ऐसा याद रखें कि बस इतनी और किस सिक्वेंस में याद रखना है कि सबसे सस्ता होता yeah उससे महगा रुपीज उससे महगा डॉलर काउंड तो मैंने यहाँ जब आपको पढ़ा रहा था तो बता रखा बता आया था कि कैसे कैसे लिखकर दे सकता एकशेंचेंज रेट को किस तरह से ICAI लिखकर लिखता है कभी-कभी ऐसे लिखता USD-ZBP उसमें 1 इसको माना जाता इसको ही माना जाता या फिर INR-JPY इसमें भी 1 इसको माना जाता और यहां तो आपको common sense यूज करना पड़े मैं कुछ नहीं कर सकता है ओके सर तो यहां तो आप देख लो इस पर मैंने practice करो हाला कि यह question के साथ practice होगा तो अभी हम time बरबाद ना करें तो जाता तो basics में point number 3 bid rate and ask rate ठीक है bid rate क्या होता है bid rate मतलब bank suppose rupees per dollar दिया है तो bank आप से dollar खरी दीगी तो 82.50 और bank आपको dollar बेचीगी तो महगे में बेचीगी 82.70 तो bank जिस rate पर customer से currency खरी दिती है उसको बोलते है bid rate और इसको बोलते है ask rate सर यह हमको आता है मैं जानता हूँ यही मैंने यहाँ लिखा है और इन दोनों के बीच का जो difference आता है उसको बोला जाता है bid ask spread bid ask spread पूछ सकता है multiple choice question में इसलिए मैं ऐसे धीरे धीरे करो ठीक है ओके सर आगे चले कभी कभी ऐसा लिखा रहता है तो आपको समझ जना है सर 82.50 है bid rate इसको कैसे पढ़ोगे 82.90 ask rate अच्छा सर इसको 90 नहीं पढ़ना नहीं 90 अब और भी बहुत सारी बाते 82.80 ये कौन सा rate हो गया है bid जब मैं ask लिखने गया तो मैं लिखूंगा 82.20 तो गरबड़ हो जाएगा यार 82.80 bid rate ask तो हमेसे ज़ादा होता है ये ask कम कैसे आ गया तो उस condition में मुझे यहां बढ़ा कर लिखना पड़ता है ये मैंने discuss किया था हलाकि ऐसा कोई question नहीं है तो आप इसको cut कर दे क्या हाँ sir cut भी कर देंगे तो इसके लिए चिंता न करने के जरूरत नहीं है बाकी सब आपको आता है बस मैं समझाने की क्या कोशिश कर रहा हूँ कभी कभी ऐसे दिया रहता तो आपको समझना बढ़ेगा कि 82.50, 82.90 अब सवाल है bid rate और ask rate को कैसे पहचाना जाए ये बहुत ज़्यादा important है और सचा ये है क्योंकि आपने forex किया है आपको अच्छे से मालूम है कि हमको bid rate और ask rate में पहचानने में बड़ी मुस्किल होती तो मुस्किल जो होती है बिल्कुल सिंपल सी बात मैं इसको इस diagram से समझाने की कोशिश करो इस पर बहुत महनत किया हम लोगोंने और finally समझ में आ गया था आपको बस याद दिला देता हूं कि हमको कर राम ठीक से बैंक से खरी देंगे हम एक लाख डॉलर हो बदले में क्या COP डेंगे रुपीज अम मैंने क्या लिखा अब अब अधिहां से समय मैंने यह कहा कि looking a Time को एक लाख डॉलर कर दने पर कितना रुपिया देना पड़ेगा sorry कि कितना रुपिया देना पडेगा देगा तो 82.75 ना बिल्कुल सही लेकि इतना असान नहीं है तो रूल से याद रखना आराम से सुनों मैंने क्या बताया था मैंने ये बोला था सबसे पहले बताओ रेट किसका दिया है सर डॉलर का बेस करेंसी कौन सी है डॉलर और और बैंक के एंगल से सोचना कि बैंक डॉलर को क्या कर रहा सर बैंक डॉलर बेच रहा है बेचने के लिए कौन सा आसक रेट फिर से सबसे इंपोर्टन्ट है रेट जिसका दिया है बैंक उसको बाई कर रहा ह कि sell कर बस और कुछ नहीं सोचना है और ज़्यादा दिक्कत है ना तो भाई साप आप ऐसा diagram बना लो बहुत ज़्यादा time नहीं लगता है अरो ही तो खीचना है यहां दिक्कत होती है ना यार इसलिए मैं discuss करना होतना दिक्कत है चलो सर फिर से कर फिर से समझा लो इंपोर्ट किया है राम कहां का रहने वाला सर यूसे का रहने वाला यूसे का रहने वाला यूसे अब हुआ क्या सर अब यह हुआ कि इसने इंपोर्ट किया तो इसको पाउंड का पैमेंट करना है that's it US वाले person को pound payment करना है किसको UK वाले person को अब होगा क्या सर ये वाला person जो है ये pound खरीदेगा तो बदले में कुछ ना कुछ तो देगा सरब बदले में क्योंकि ये US का रहने वाला इसलिए बदले में ये क्या देगा dollar यहां तक हो गया है यह arrow बना दिया अब सुना दियाँ से अब देखो rate किसका दिया है सर रेट दिया है dollar का bank dollar को क्या कर रहा है bank dollar को खरीद रहा है खरीद रहा है तो यह वाला rate और rate दिया है pound और यह है dollar तो divide ही होगा आप बेजा तुबसे important अब दिया है तो bank dollar खरीद रहा है तो pound है यह डॉलर है divide होगा और डिवाइड होगा ठीक है, ओके सर, चले, एक दो question पर practice करें, तो, rupees पर dollar दिया, 75.50 75.75, ठीक है, ये practice करवा रहा हूं, आखरी question होगा practice के लिए, तो, राम ने import किया, то, राम ने import कहां से किया, US से, ठीक है, तो, राम को dollar देना है, तो हम बैंक से डॉलर खड़ी देंगे डॉलर के बैंक डॉलर बेचेगा 75.7 यह वाला कोशन देखे मैंने जल्दी जल्दी बताया UK का कस्टमर है इंपोर्ट किया है कहां से US से यह UK का है इंपोर्ट किया है US से इंपोर्ट किया है यूएस से मतलब पे करना पड़ेगा क्या डॉलर डॉलर पे करना पड़ेगा UK का कॉस्टमर इंपोर्ट गुड्स फ्रॉम यूएस रॉलर का पैमिट करना है तो sir डॉलर खरीदना पड़ेगा पर क्योंकि ये UK का बदले में pound देना पड़ेगा rate किसका दिया है sir pound का दिया है तो pound की विसने में सोच लो bank pound खरीदेगा तो खरीदेगा तो कौन सा वला rate ये वला rate rate decide कर लिया ना भाई तो बात इतनी सी है कि जिस currency का rate दिया जिसका rate दिया bank उस currency को खरीद रहा है किया पेच रहा है अगर buy कर रहा है तो bid rate पेच रहा है तो ask rate मैं एक basics पे इन सब चीजों पे ज़्यादा आपके समय बरबाद नहीं करूँगा क्यों ना questions के साथ ही ये समझें कि bid rate और ask rate ही है तो अब मैं इस सब चीजों पे time pass ना करूँ तो ज़्यादा अच्छे मैं सीधा आ रहा हूँ concept bid rate और ask rate पे खुप practice किया है हम लोगों ने और करेंगे question के साथ में चले जी आगे कैसर इतना point करवाया दो point सबसे ज़्यादा important थे पहला conversion वाला और दूसरा bid rate और ask rate ठीक है आगे चल रहा हूँ appreciation and depreciation in currency I.C.A.I.E. इसको गलत करवाता है और मुझे भी गलत ही करवाता है ठीक है हाला कि logic कुछ और है पर मैं conceptual पे नहीं जा रहा हूँ भाई तीस तरी होता क्या है suppose आज का rate दिया रूपीज पर डॉलर 80 रूपीज अगर हमको लग रहा कि डॉलर महगा हो जाएगा appreciate हो जाएगा 10% से मतलब सर जो डॉलर 80 रूपीज वो 80 रूपीज से महगा हो जाएगा तो हो जाने तो महगा होगा 10% से 10% add कर देंगे 88 या 1.10 से multiply कर देंगे अगर हमको ऐसा लग रहा है कि डॉलर सस्ता हो जाएगा जो 80 का मिल रहा था हो 80 का नहीं मिलेगा कम का मिलेगा तो 80 into 0.9 कर देंगे 10% depreciate मतलब 90% तो यहां कितना जाएगा 72 फिल्कों सिंपल कॉंसिप्ट है फो किसा लेकिन दिक्कत क्या होती है अब दिक्कत क्या होती है सुनना देया रूपीज पर डॉलर दिया 80 रूपीज डॉलर के विसे में बोलता तो कोई दिक्कत की बात नहीं थी डॉलर के विसे में बोलता तो डॉलर appreciate हो रहा तो बढ़ा देते डॉलर depreciate हो तो कम कर देते प्रॉबलम है कि डॉलर का rate दिया है पर बोला है रूपीज के विसे में अब क्या करेंगे उसर डॉलर का सोचेंगे that's it डॉलर का सोचो it means रुपिया एप्रिशेट हो रहा है दसपड रुपिया एप्रिशेट हो रहा है मतलब डॉलर डेप्रिशेट हो रहा है तो इंटू पॉइंट नाइन कर देंगे और सर, रुपिया एप्रिशेट हो रहा है, रुपिया बढ़ रहा है सर, रेट किसका दिया है, डॉलर का, मतलब सर, रुपिया एप्रिशेट हो रहा है, मतलब डॉलर एप्रिशेट हो रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, तो 88, पस और कुछ नहीं, मतलब सर, सुनो, सुन रुपीज पर डॉलर यहां भी डॉलर का रेट दिया है लेकिन एप्रिशिशन डॉपीज में है रुपीज में है पर रेट किसका दिया डॉलर को तो आपको डॉलर के विसे में ही सोचना पर वो किस तो मतलब रॉपीय एप्रिशिएट हो रहा है मतलब dollar depreciate हो और logically क्या होता है ये मैंने समझाया था पर अभी इस पर focus नहीं करोगे तो ज्यादा अच्छा है मत करो खुब logic के साथ समझाने का कोई sense नहीं होता exam निकालना है ओके ये मैंने समझाया था ये काम नहीं आएगा आपके अब बताना जल्दी से रुपीज पर डॉलर दिया है 70 और डॉलर के विश्य में ही बोला है 10 पर्षन तो साथ 70 into 1.10 डॉलर का rate दिया है डॉलर के विश्य में बोला तो लॉट लग गई तो डॉलर का ही rate दिया है पर अब रुपिया के विशे में सोच फूला, अब बोला किया, रुपिया depreciate होगा, मतलब डॉलर appreciate होगा, तो सर, into 1.10 कर देंगे वापस, एक है सर, सर, डॉलर अब डॉलर के विशे में बोला, तो into 0.9, फिर तो सीधा-सीधा, सर, डॉलर का rate दिया, पर रुपिया appreciate, मतलब ड dollar depreciate into 0.9 ठीक है जी आगे चलो cross rates cross rates तो पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा कि mcqs आई गया है विल्चो इस question आईगी और क्योंकि cross rate के mcqs नहीं दिया है book में book में जो questions है वो तो बड़े बड़े हैं तो यार cross rate पे एक बार हमारा कुछ trick हो जाए मैंने trick सिखा रखा हूँ मैं trick ही सिखाऊँगा पूरी तरह से logical ही बात नहीं करूँगा ठीक है तो सच cross rate cross rate में सबसे पहले बात किसका करेंगे बिना bid ask rate ठीक है rupees per dollar दिया 80 dollar cross rate क्या होता वो समझाने की कोशिश किया था पर अभी मैं कोशिश में नहीं जा रहा हूँ अब इसको देखो दिया trick समझा रहा हूँ तो rupees per dollar दिया 80 और dollar per pound दिया 1.5 हमसे मांग क्या है rupees per pound मांग अब इसको solve कैसे मैंने क्या सिखाया सुना ध्यान से मैंने क्या सिखाया हमें पहले वो बता दू जब भी rupees क्या मांगा है ये देखना देखा उपर क्या दिया rupees और ये हम ढूंडो यहां सर यहां यहां सर उपर rupees होना चाहिए अब ढूंडो इसमें ये आपको problem दिया है और ये requirement है और सर रूपीज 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 कहा दिया ऊपर देखो ढूंडो कहा है रूपीज रूपीज ये रूपीज और उपर ही दिया तो सीधा सी लिख देना ओके दूसरा पाउंड नीचे होना चाहिए ढूंडो पाउंड कहा है कहा पाउन नीचे ही है, तो सीधा 1.25, ओके सर, तो अंसर कितना जाएगा, 100, यूनिटरी मेथट से ऐसे करवाए है, तो यूनिटरी मेथट काम नहीं आएगी, तो ये क्या सेंस हुआ, सेंस क्या हुआ, वो आगे समझी में आएका, अभी रुख जाओ, अभी क्या, आपको ऐसा ल रुपीज पर पाउंड, ढुंडो रुपीज कहा है, सर, रुपीज उपर चाहिए और उपर ही दिया है, तो सिधा 60 लिख देना, सर, पाउंड नीचे चाहिए, पाउंड नीचे ही दिया, तो इंटु 1.50 कर देना, that's it, आगे और देखते हैं, अब देखो ध्यांस, ये इं इंपोटन है, इस पर फोकस रहेगा मेरा, टॉटल जो फोकस रहेगा ना वो इस पर रहेगा, ठीक है, सर, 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 रुपीज, रुपीज उपर दिया, रुपीज उपर ही ये तो सिधा 90 लिख देंगे, ∑्ड दॉलर, झाइम धिया है, डॉलर, सर, नीचे होना चाहिए, नीचे, डॉलर, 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 ओहो, डॉलर मिल तो गया, पर डॉलर इधर होना चाहिए था बेस में, पर इधर दिया है डॉलर, अब क्या करें, अब समस्य आई, अब इसको हमको डॉलर का रेड बनाना पड़ेगा, और हमें 1.1 से डिवाइट करना, बस यही समझाने करें तो लॉजिक के साथ समझा, लॉजिक के साथ मैं नहीं ही समझाने हो, टाइम ही नहीं है, मतलब सर सीधा सा कॉंसेप्ट है, हम यह धूंडने की कोशिश करेंगे कभी भी, कि रुपीज उपर है, तो अगर वो उपर ही दिख दे, मतलब जिदर हम चाहते हैं, नीचे चाहते, नीचे नहीं दिया है, अपोजिट दिया है, तो वन से डिवाइट करना ही बड़ेगा, क्योंकि आप भी जानते हो, बिड रेट से, मैं आपको डारेक्ट से इंडारेक्ट में कनवर्ट करवा रहा हूं, सच्चा ही आपको पता है, बहुँ जद हम घुसने की कोशिश नहीं ओके सर कोशिस करें क्या, यस, डॉलर पर ये, डॉलर उपर चाहिए, डॉलर कहा है, डॉलर कहा है, सर डॉलर तो ये है, पर दिक्कत है, तो दिक्कत है, तो सर वन से डिवाइट करना है, ये नीचे चाहिए, ये भी उपर है सर, तो फिर वन से डिवाइट करना पड़ेगा, और answer आ गया 0.00414 खीक, यहाँ भी हमारा काम है आगे चले आप देखे फिर से, यस रुपीज उपर, रुपीज नीचे दिया तो 1 से डिवाइट करना पड़ेगा पाउन नीचे चाहिए, पाउन भी उपर दिया तो 1 से डिवाइट करना पड़ेगा ठीक है, प्रैक्टिस कर लोगे अब यह डेंजर वाला काम है डेंजर वाला काम मतलब जनरली हम इसको 1 मानते तो पहले इन रेट को हमको सीधा लिखना पड़ेगा और सीधा मैं ने लिख लिया अगर मैं ऐसे लिख कर दे देता हूँ, मतलब सर डॉलर पर पाउंड दिया रूपीस पर पााउंड दिया है और इसको भी रूपीस पर पाउंड मांग रहा है तो पर तो करी लोगे है बना यार हाँ सर्फ, अब तो कर लेंगे अब आगए 10 रेट पर तीन रेट के कोश्च्शन आते हैं हो सकता है आपको आ सकते हैं ओके सर तीन रेट्स दिया है तो कैसे कर देखे एक बार ज्यान से काम करना इस concept में समझा दूँगा समझाऊंगा इसमें concept समझाऊंगा logic समझाऊंगा इसमें एक मिनट के लिए सर यह तीन रेट्स दिया हुआ है तीन कोट्स दे रखा दिस दिस और मुझे चलना है रुपीज पर पाउंट उपर क्या है रुपीज तो रुपीज से ही स्टार्ट करना पड़ेगा स्यार हो तो उपर तो मुझे रुपीज ही लिखना पड़ेगा मैं इसको ऐसी cross multiplication से बना रहा हूँ सर उपर रुपीज ही लिखना पड़ेगा और भी ट्रिक है पर अभी यहां काम की सर उपर आपने रुपीज लिखा पहला काम हो गया अब ढूंडो रुपीज कहा है रुपीज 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 सर यह मिल गया रुपीज रुपीज के साथ क्या दिया है डॉलर तो नीचे लिख दिया मैंने डॉलर मतलब उसके साथ जो है उसको मैंने यहां लिख दिया यहां तक कोई दिक्र अब डॉलर से डॉलर हमेसा काटना है तो डॉलर से जब यहां नीचे डॉलर आया तो उसको काटने के लिए उपर तो यहां डॉलर ही लिखना पड़ेगा अब ढूंडो डॉलर के साथ क्या दिया सर डॉलर के साथ यूरो दिया तो मैंने यूरो यहां नीचे लिख लिए अब यूरो से यूरो काटना तो ऐसे लिखूंगा अब चेक करो, euros के सथ किया दिया, यूरो के सथ pound दिया तो ऐसे, पहले मैं यह लिख लूँगा, पहला काम है कि हमको लिखना है, अब उसके बास, देखो, ईरोपीस पर डॉलर दिया है, दिया है सर, तो सीधा लिख लो, 60, सर, डॉलर पर euros दिया है, कि दिया है, सर, सीधा जुर होता तो मैं बन्से डिवाइट कर दी था यह समझांगा अगले कोश्चन में अगला इक्जामपल थो होगा पक्का पक्का उसमें समझांगा मतलब सर सीधी सी बात है कि जो दिया है well and good नहीं दिया तो मन से डिवाइट कर देंगे बस इतनी सी बात है यही समझाने की कुछ सर इसका logic इसका logic ऐसे नहीं समझाऊँगा जब bid rate आसकरेट दूनों आएगे न तब और मचाये त्यारो हमें चाहिए क्या euro तो सर उपर तो euro लिखना पड़े अब धुन्डो euro के साथ कहा है euro नीचे दिया उससे मतलब नहीं euro के साथ कौन सी currency सर रुपीज लिखिये तो रुपीज यहां आ जाए रुपीज उपर लिखा है कि नीचे लिखा does not matter पर euro के साथ क्या लिखा यूरो के साथ रुपीज है तो मैंने रुपीज उठा कर लिख दिया euro उपर लिखना पड़ेगा यह मैं जो यहां से पता लग गया था अब यह भी बस सचा ही है कि रुपीज से रुपीज काटना पड़ेगा अब देखो अब रुपीज कहां है तो दूसरा यह वाला तो आप लिख चुके है अब रुपीज यह सर रुपीज के साथ डॉलर है डॉलर से डॉलर काटना पड़ेगा तो दूनों डॉलर के साथ क् सबस्क्राइब कुछ sense लगा कर बताऊ concept के साथ class में कर वा चुका हूँ पर मैं कर वा हूँ मैं फिर से बोल रहा हूँ तो मैं concept के साथ भी समझा सकता हूँ पर थोड़ा सा रूप कर थोड़ा सा रूप अब आ गया cross rate with bid ask मैं फिर से बोल रहा हूँ मैं logic के साथ नहीं जाऊँगा इसमें भी मैं trick ही यूज करूँ cross rate with bid ask पढ़े इंडिया में rate दिया है यह दिया छोड़ो इंडिया की बात रूपीस पर डॉलर bid और ask और डॉलर पर पाउंड bid और ask दे रखा है और मुझसे बोल रहा है रूपीस पर पाउंड bid और ask तले बिट की बात करें अब ध्यान से देखना रूपीस पर डॉलर मुझे उपर रूपीस चाहिए रूपीस ही दिया है दो ही rate है तो ज्यादा सोचना नहीं रूपीस ही दिया है तो सीधा उठा कर 80 रूपए 25 पर तो नीचे पाउंड है और पाउंड ही दिया है तो सीधा उठा कर 1.25 लिखूंगा आंसर यह आ गया और ask को ask के साथ multiply तो कोई दिक्कत होनी नहीं जी तो सरी तो आसान है bid rate मागएगा तो बिट को बिट के साथ ask को नहीं ना बिटे अभी आगे समझो आगे खेल है बहुत बड़ा अब मैं logic भी समझाने की कोशिस किया हूँ यहाँ यहाँ यह दिख रहा है सब हिंदी में जो लिखवा रखा है ना यह सब logic समझाया था आपको कि क्या कहना चाहता है question सर प्लीज समझा दो ना तो समझा देता है समझा देता हूँ रूपीज पर पाउंड ऊपर रूपीज चाहिए रूपीज ऊपर दिया है बिड रेट निकाल रहा हूँ तो 70 रूपे 25 पैसे नीचे पाउंड है और पाउंड ही नीचे दिया है तो सीधा वन पॉइंट ठीके सर तो यह आगया है तो सर अभी तक इस कोशिन में भी तो आपने बिट को बिट के साथ और आसक को आसक के साथ मल्टिप्लाई किया उसका लॉजिक मैंने यहाँ दे रखा कि हम क्या क्या कर रहा है तो सर यह समझाओगे कि यह नहीं समझाओगा ना अब थोड़ा सा दिक्कत होने वाला है प्लीज तैयार हो जाओ दिक्कत होने वाला है हमें चाहिए डॉलर पर पाउंट सबसे पहले बात करेंगे बिट की हमें चाहिए डॉलर उपर पर डॉलर यह दिया है और जब भी वन से डिवाइट करने की नौबत आएगी तो आप ये मत ले लेना ये लेना जब मैं प्र से बोलो जब मैं ने डॉलर पर पाउंड लिखा यह class अगर आपने कहीं और से class ले रखा होगा तो प्लीज इस पर भ्यान मत यह उन्हीं बच्चों के ज़्यादा काम आएगा उनको समझ में भी आएगा जो मुझसे class किये गए तो आप अपना समय बरबाद ना करें जिन्होंने मुझसे class नहीं लिया यह समझ में नहीं आएगा तो फिर आप कोगे सर क्या पढ़ा रहा है कुछ भी रिक्वेस्ट है आप लोगों को class देखना है जो मुझसे class नहीं लिया है तो वो कहां से देख सकता है जब question start होगे तो वहां से देख लेना याद दिलाओना सर आपके बच्चे को तो याद दिलाओ हां मैं याद दिलाओ मैंने क्या करवाया था आप ने कहां था dollar उपर होना चाया dollar नीचे तो 1 से divide करना पड़ेगा और जब भी 1 से divide करना पड़ेगा तो ये वाला rate नहीं आएगा बिड में 1 से डिवाइट करोगे तो ये बिड बन जाता तो अपोजिट वाला रेट आज़ा और सर नीचे पाउंड है पाउंड दिया हुआ है तो सीधा उठा का 90.45 ले ले 1 से डिवाइट नहीं करना है अगर इसको भी 1 से डिवाइट करना होता है तो फिर मैं 91.25 लेता है सर आज़क की भी बात करेंगे कि हां आज़क की भी बात करऊंगा अब आज़क मतलब ये ब़ला लेना है सर उपार डॉलर है पर डॉलर तो 1 से डिवाइट करना पड़ेगी तो 1 से डिवाइट ये ना लेकर ये ले लूंगा और नीचे पाउंड है पाउंड नीचे दिया तो फिर तो 91.25 इसके पीछे लॉजिक क्या था लॉजिक यह था जो मैंने लिखवाया हूँ आप ही ने लिखवाया था कि सर प्लीज आप लिख दो मैंने ये लिख दिया ठीक है मेरे ख्याल से क्या समझ में आया सर ग्रॉस रेट बिलकुल आसान है विट का विट से मुल्टिप्लाई करेंगे आसको को आसक है जहां लिकिन प्रॉबलम आईगी कि 1 से डिवाइट करने की नौबत आईगी और वह कब आईगी वह आपको पता है अखर 1 से डिवाइट करने की नौ बताएगी तो जो rate लेने का सोचे थे वो अना लेकर opposite वाले rate को once a divide करें this is trick, logic नहीं concept यह है okay मेरी ख्याद से sufficient practice हुच चुकी मैं अब यह नहीं करवाँ मैं इसका इंतिजार कर रहा था तीन rates यह बहुत danger है इसको अच्छे से समझना पड़ेगा और आप चाहूगे तो मैं इसको concept के साथ में भी discuss करूँगा और इसको discuss करवाना चाहिए actual में है क्योंकि इस पर question भी है ठीक इसा चलो देखे यह question और इसको मुझे को logic के साथ भी समझा अब देखो भाई ध्यान से समझना डॉलर पर रॉपीज दिया है रॉपीज पर यूरो दिया पाउंड पर यूरो दिया तीन कोट्स दिया है और मांगा है डॉलर पर पॉंड मैंने rules क्या समझा है था सर डॉलर से start करेंगे डॉलर उपर लिखेंगे अब फिर मैंने गहाँ धा ढूंडो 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 यहाँ दिया है तो डॉलर के साथ कौन सी currency है रुपीज तो रुपीज लिग दिया मैंने नेचे फिर मैंने कहा था रुपीज जब भी तीन दिया तो रुपीज से रुपीज काटना है क्या सर एरो बना दू क्या सर रुपीज से रुपीज काटना है तो रुपीज ढूड़ ढूड़ पर रुपीज दिया है क्या सर दिया है तो बिट की बात करो तो सीधा उठा कर ये लिख दे फिर मैंने का देखो रुपीज पर यूरो दिया है कि सर दिया है तो मैंने का सीधा उठा कर ये लिख देना फिर देखो यूरो पर पाउंड दिया कि नहीं दिया तो वन से डिवाइट करना और जब भी वन से डिवाइट करना तो अब इसको मत इसको डिवाइट कर दे ना और इसको डिवाइट कर दे यह आ गया ठीक वैसी मैंने इसको कर रहा है यह है ट्रिक चलो एक इस question में समझा दे माल लो हमें dollar दे के pound खरीदना है हमें pound खरीदना है हमें pound खरीदना है और हमारे पास कौन सी currency है हमारे पास dollar हमें pound खरीदना मतलब bank pound बेचेगा मतलब हम ask rate कैसे नकाले हम 1.4947 कैसे ने का इस मुद्धे पर बात चल रहे तेयार हो तो खुद पूछ रहा हूँ ना पताओ यार हमें हमारे पास डॉलर है हम डॉलर दे के बैंक से पाउंड खरीदने का सोच रहे हमारे पास डॉलर है यहां से चलेंगे पहले हम डॉलर देकर हम बैंक को क्या देगे डॉलर और बैंक हमको क्या देगा रुपीज रेट किसका दिया है सर रुपीज का दिया बैंक रुपीज बेचेगा तो यह वाला रेट ले हमारे पास क्या आगए रुपीज तो हम रुपीज देकर यूरो खरी देंगे हम बैंक को रुपीज देंगे तो बैंक यूरो बेचेगा खरी देगा सर हमारे पास क्या आ गया हमने डॉलर देखे रुपीज अब बैंक क्या करेगा सर बैंक यूरो बेचेगा ये वाला रेट आ गया एक ये वाला रेट आगया, एक ये वाला रेट आगया, that's it, अब फिर से वही हमने, वही सिक्वेंस बता है, अब देखो, डॉलर पर रुपीज दिया है, सीधा लिखा, फिर सर रुपीज पर यूरो दिया, ये भी सीधा लिखा, और सर फिर, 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 पाउंड पर दिया, पर यूरो पर पाउंड है, तो वन से डिवाइट करना पड़ेगा, अब बच्चों का दिमाग खराब हो गया, सर, वन से डिवाइट करना तो अपोजिट रेट लेना पड़ेगा ना, नहीं भाई, वो तो ट्रिक था, ये तो आप लोजिक के साथ कर रहे हैं, तो ए यही रेट लेंगे, फिर इदर देखना नहीं, फिर वन से डिवाइट बले ही हो जाए, पर मैंने ट्रिक के हिसाब से क्या, यहाँ आपको सोचना पड़ेगा, यहाँ सोचने वाली बात नहीं है, यह तो बिल्कु सिंपल है, ट्रिक, क्या ट्रिक समझाया, सर, वन से डिवा अच्छे से, ठीक है, अब इन सब बातों में नहीं जा रहा हूँ, एक और होता है, वो होता है, कस्टमर रेट, अगर इंटर बैंक रेट से दिया है, तो customers rate कैसे हैं interbank का rate का मतलब bank जो आपस में lendin करती है एक rate होता है bid rate और एक rate होता है ask rate क्योंकि बहुत अच्छे से concept समझा जो कहा हूँ इसलिए simple language में बोलूँगा bank जो आपस में lendin करती है एक bank दूसरे bank उसकी अपेक्छा जो customer के साथ इत्बील किया जाता वो rates अलग होते है bank उसमें margin adjust करती है ठीक है it means अगर ask rate interbank rate asked rate मतलब bank के बेचने का bank जब customer को बेचता तो और महगे में मतलब sir ask rate में margin एड होता है हाँ जी ask rate में margin एड होता है अगर bank customer को बेचता तो और महगे मेंगे में बेचेगा और सर अगर bank customer से खरीदेगा तो और system में खरीदेगा मतलब सीधी सी बात है bid rate में से margin minus होता है और ask rate में margin plus होता है आपको यह याद रखना generally है cancellation में काम आता है तो cancellation में काम आएगा एक बात याद रखना ask rate bank बेचेगा तो और मेहगे में बैंक खरी देगा तो और से स्थेम फीड में से मार्जिन माइनस होगा आस्क में प्लाइब देखेल से पेसिक्स हमारा खतम हो गया और यही थोड़ा बहुत आपको समझाना था अब हम कोशन श्टार्ट कर रहा है ऐसे बच्चे जो मुस्से ग्लास नहीं किये है वो पिछला ना देखे अब श्टार्ट करते कोशन अब देख सकते हैं अब कोई देखे चलो जी आगे बड़े क्यासा कोशन मना नहीं जा रहा है हम लोग एक सिक तो पहला कोशन आंसर दिया क्या है सर दिया हुआ है येन पर डॉलर और डॉलर पर पाउंट और पाउंट सॉरी डॉलर पर ऑस्ट्रिलियन डॉलर ठीक है कोई दिक नहीं कैलकुलिट दो क्रोस रेट पर पाउंट इन येन मतलब सर ये मांग रहा है येन पर पाउंट yen per pound तो sir अब सीधी सी बात है yen उपर होना चाहिए उपर है तीन रेट यूज तीन रेट यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि common currency सब में dollar दिख रही है इन दो rate को यूज करके काम हो सकता है जैसे yen उपर दिया yen उपर है pound नीचे दिया pound नीचे है तो इन दोनों का common currency dollar है सीधा 1071 से divide करने की जरूरत नहीं नीचे pound चाहिए pound ही दिया 1.26 तो answer आजाएगा 135 point sir ये RTP में डला हुआ था November 2020 में प्लीज कर ले ना उसके बाद तो आप कर रही लोगे तो question number 1 में ऐसा कुछ करवाने वाली बात नहीं है ऐसे question जो खुद से देखकर हो जाएगा उस पर में ज्यादा discussion नहीं करूँगा ज्यादा अच्छा मैं सिब समझाते हुए चलूँगा यार किसी question में मुझे ऐसा लगा कि भीया यह आपको देखना पड़ेगा लाश्ट में उस question पर मैं discussion पकाइदा करूँगा जैसे question number 3 बहुत अच्छा question है question number 3 आपको देखना पड़ेगा लाश्ट में sir module का question है कि tyk9 simple cross rate का question है और मैं इस question को logic के साथ करवाया हूँ ट्रिक यूज नहीं किया हूँ तो वो logic में discuss कर देखना इसमें हो किया रहा है 28 जनवरी 2013 को कोई importer आया था और importer आया था और उसको चाहिए था Singapore dollars और इस question में पता नहीं लग पा रहा था कि हम कहा के तो हमने मान लिया था कि हम इंडिया के रहने वाले है और इंडिया के रहने वाले है तो हमारे पास rupees available है it means हमने import किया है customer ने import किया है उसको Singapore dollar खरीदना है it means Singapore rupees per Singapore dollar चाहिए हमें एक Singapore dollar 28 तारिक को हम खरीदने जारा 28 जनवरी को तो हमको कितने का मिलेगा इसमें बहुत सारे बच्चों का ये भी question था कि sir Singapore dollar per rupees नहीं निकाल सकते है कि निकाल सकते हो उससे भी answer same ही आएगा और कोशिश करो कि इस तरह से निकालो क्योंकि आरो सिधा diet quote निकाला करो तो क्या कहना है उनका ये कहना है कि जब हम 28 जनवरी को 28 जनवरी को बैंक के पास गया तो बैंक ने कहा कि हम आज आपको delivery नहीं दे सकते Singapore dollar का तो फिर आप charge and fab को गया fourth fab को आपको मिलेगा अब याद डिले हो गया डिले किस वज़े से हो गया कोई भी unavoidable region हो सकता उसमें एक region ये हो सकता कि bank में strike थी इस वज़े से जो 28 जनवरी को Singapore dollar मिलने वाला था वो 28 ना लेकर हमें fourth fab को खरीदना पड़ेगा मजबुरी तो सवाल बस इतना है कि आप डिले हो गया इसकी वज़े से आपको loss हो रहा है कि gain हो रहा है it means क्या कहना चाहता है it means वो कहना चाहता भईया आप रुपीज पर Singapore dollar यहां का rate निका लीजिए और रुपीज पर Singapore dollar एक यहां का rate निका लीजिए और देख लीजिए कि Singapore dollar महगा हो गया कि सस्ताव इस question में दो बात थी पहली ये जो rate दिया था ये दिया था the interbank rate interbank rate मतलब सर जो भी rate निकलेगा उसमें margin plus करना पड़ेगा हाँ bank बिज़ेगा तो margin plus ओके तो सर रेट निकाले और दूसरा जो समस्या था वो था cross rate तो उन दोनों के लिए हमें कुछ तो करना पड़ेगा मैं इसको ऐसे भी करवा सकता था कि मैं बोलूं कि यार सीधा आप एक काम करो ट्रिक से भी कोश्चन करवा सकता था मैं ट्रिक से नहीं करवा रहा हूँ मैं logic के साथ conceptual करवा रहा हूँ इस कोश्चन को बिल्कुल ध्यान से समझना मझे problem ये है कि मैंने इसको पहले ठीक से लिख दिया रुपीस पर डॉलर लिख दिया डॉलर पर पाउंड लिख दिया सिंगापूर डॉलर पर पाउंड लिख दिया अब हमारे पास कौन से करेंसी है हम इंडिया के रहने वाले हमारे पास रुपिया है अब बदले में हमको क्या खरीदना है सिंगापूर डॉलर और रुपिया से पहले हमको डॉलर खरीदना पड़ेगा डॉलर से फिर पाउंड खरीदना पड़ेगा और पाउंड से फिर सिंगापूर डॉलर है हमको rate decide करना सबसे पहले हम trick use नहीं कर रहा है हमें rate decide करना कि किस rate पर हमको सिंगापूर डॉलर मिलेगा आओ काम करें तो सबसे पहले क्या करेंगे सर्फ सबसे पहले bank भाई ये bank ही तो कर रही है आपस में यस तो जो bank है मान लो उसके पास available नहीं वो कहीं और से आपको खरीद के दे रही है तो bank क्या करेंगे मान लो bank के पास क्या available है रुपीस मैं bank बोलूँगा तो आप confused हो जाओगे फिर आपको एक bank दूसरे bank तो मान लो आप customer हो ठीक है रुपीस पर डॉलर तो सर्फ पहले हमारे पास रुपीया है तो bank dollar खरीदेगा बेचेगा सर बेचेगा ना यार bank ने dollar बेज दिया तो rate आगया 45.90 अब आपके पास कौन से मैं rate डिसाइड करूँ और कुछ नहीं करूँ तो हमारे पास आगया sir dollar और फिर हमने क्या किया अब bank pound बेचेगा यस अब bank को dollar देंगे bank आपको pound बेच देगा अब आपके पास कौन से करें sir आवा हमारे पास pound आ गया है तो bank pound आपसे खरीदेगा ये वाला rate पस rate ही decide करना था ओके सर एक ये वाला रेट, एक ये वाला रेट, एक ये वाला रेट, एक ये वाला रेट, फिर से ये लिखा है मैंने सारी के साथ, तो उसके हिसाब से हमने फिर यहां रेट लिख लिया, रुपीज पर डॉलर लिखा, डॉलर पर पाउंड लिखा, और सिंगापूर डॉलर प बाकी में कुछ नहीं सुना चाहता, तो धूंडो रुपिया कहा है सर, रुपिया है, रुपिया के साथ क्या है डॉलर, तो रुपीज से डॉलर, अब देखो डॉलर के साथ क्या है, डॉलर, डॉलर, डॉलर के साथ पाउंड, पाउंड, पाउंड से पाउंड करना चाहिए, यहां पाउंड पर Singapore dollar दिया नहीं दिया तो वन से डिवाइट करना पड़ेगा, वन से मैंने डिवाइट कर दिया, अब यहां यह कसम खालो, यह मत बताना, सर वन से डिवाइट करना तो फिर यह वाला rate नहीं, दूसरा वाला लेना, नहीं, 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 भाई, जब rate decide हो गय हो गया, rate final हो गया, तो फिर इसको change नहीं करोगे, ओके, तो सर हमको यह इतने का पड़ा, कौन से डेट में, सर हमको 28 जनवरी को इतने का पड़ा, और bank Singapore dollar बेचेगा, तो थोड़े महगे में बेचेगा, और margin कितना दिया है, margin दिया 0.125%, प्लीज देख लेना, 0.125% margin add किया, तो अगर हम 28 जनवरी को, हमें कितने का पड़ेगा, 25.9806, अब वही rate आप कपका ले लेना, 4 FAB का, और उसमें भी क्या add कर देना, margin, तो यह आ गया, 26.0719, margin add करने के बाद, तो जो Singapore dollar, 28 तारिक को हमें 25.9806 का मिल रहा था, सर कितना डिजिट लेना, 4 कैसे पता, यहां लिखा हुआ, 4 डिजिट में, तो जो हमको इतने का बढ़ना था, वो महगा हो गया, और कितना Singapore dollar है, 25 million, 25 lakhs, multiply करने से हमको यह loss आ गया है, डिले की वज़ा से, ठीक है, ओके सर, exam में भी आया है, और module में भी तो important question है, सर, एक doubt आया था बच्चे, सर देखो, सबसे पहले हमने यहां से खरीदा, तो इसमें margin अलग से adjust करते, फिर इसमें अलग से करते, फिर इसमें, अब last में क्यों कर रहे हैं, तो बात की समझने की कोशिश करो, यह customer जगा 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 जाकर नहीं खरीद रहा है, यह bank खरीदेगी, कहीं और से, मिरी बात समझने की कोशिश करना, एक bank है, आप bank के पास आए, बोलते सिंगापूर डॉलर चाहिए, बोले मिलेगा, यह bank दूसरी जगा से रुपिया देकर, डॉलर खरीदेगी, डॉलर देकर, क्या खरीदेगी भाई, पाउंड खरीदेगी, पाउंड देकर, अब आगया सिंगापूर डॉलर, इंटर बैंक ट्रांजेक्शन होई है, इंटर बैंक ट्रांजेक्शन में कभी भी margin का adjustment नहीं होगा, अब जब customer को बेचेगी, तब margin प्लस होगा, यही मैंने समझाया था, आपको यही doubt आया, इस question पर बहुत टाइम लगा दिया, आगे चले, question number four करने की जरूरत नहीं है, छोड़ सकते हो, बाहर से उठाया था, okay sir, आगे चले, question number three, वापस बच्चे को आपको doubt आ गया था, तो फिर समझाया था मैंने एक बार, okay sir, यह वाला example है, बिल्गु simple तरीके से समझाऊँगा, multiple choice question आने के chances है, तो अच्छे से करोगे, मान लो यार, US में, कोई एक person, US कही है, US कही person, bonds में invest करता है, कितने रुपे का bond खरीदा है, रुपिया ने, कितने डॉलर का 105, कितने साल के लिए investment है, एक साल, एक साल बाद उसको डॉलर साथ, उपन मिला, और एक साल बाद बाद बीचोगे, तो एक सो साथ का, तो holding period return बता सकते हो, अराम से सर, एक सो साथ, प्लस साथ, मान लो, कोई इंडिया का investor होता, ठीक है, उसको ये तो मिलते ही मिलता, और अगर हम बोले कि dollar appreciate हो रहा है, कितने percent से, पाच percent से, तो सर, उसकी return तो ज्यादा आती, क्यों, क्योंकि सर, आज dollar का rate जो है, जब हमने पैसा लगाया, एक साल बाद जब पैसा आएगा, तो सर, ये total मिला कर पैसा आएगा, यस, और जो dollar मिले ही, तो और भी तो पाच percent extra मिलेगा ना, सर, आप नहीं समझ रहे इस बात को, यस, तो फिर उसका return कितना हुगा, 8.57 की 8.57 से ज़्यादा, 57 से ज़्यादा, कितना ज़्यादा, सर, पाच percent ज़्यादा, पाच percent से appreciate हो रहा ना, तो पाच percent ज़्यादा, पर conceptual ये मैंने समझाया हूँ, actual में, पाच percent add नहीं किया जाता, multiply किया जाता, factor into factor, सर, logic क्या है, logic यहाँ समझाया था, यह logic हलाग कि आपको काम नहीं आएगा, यहां मैंने logic समझाया, okay, मतलब सर, अगर कोई बाहर का investor है, और वो currency, opposite currency जो आने वाली, वो appreciate हो रही है, तो उसके आने से, क्योंकि वो एक साल बाद आ रही है, और महगी भी हो रही है, तो जो एक साल बाद आएगा, वो तो ज़्यादा आएगा, और ज़्यादा आएगा, जब बेचोंगी तो और ज़्यादा में पीकेगा, तो सर, उस हिसाब से हमारा, जितना return सामने वाला कमारा, उस से ज़्यादा return हम कमाएंगे, इसी बात है, factor into factor होगा, okay, question number 5, ये हमारी book मतलब, AFM का module, TYK1 है, लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, पढ़ते हैं, पॉंड है, कितने डॉलर का है, प तो सर, होल्डिंग पिरेटर निकल गए है, बारा परशन, पर किसके लिए, यूएस इनवेस्टर के लिए, अगर कोई other than यूएस इनवेस्टर है, और डॉलर appreciate हो रहा है, दो परशन से, तो 1.12 into 1.02, minus 1, उसका answer कितना जाएगा, 14.24%, बहुत सारी कहानिया बताया था, कि जो appreciation हो रहा, वो interest के अलावा principle पे भी तो होता है, इस अब बताया हूँ, अभी बहुत ज़्यादा दिमाग मत चलाओ भी, उतना time भी नहीं है, ये into 1.02, जो return कमा रहा है, उसमें 2% extra कर, अगला topic first हमने किया, और first हमने किया किया, अभी से basics किया, अब बात करते हैं, arbitrage, तर ये derivative वाला arbitrage फिर आ गया है, कि आज आने दोना यार, क्यों चिंता कर, अब बात हो रही है, spot market arbitrage, मतलब सर, मतलब यार, अगर मैं dollar की बात करूँ, तो dollar, हमारे यहां मान लो 85 रुपीस का भिकरा, US में भी क्या वोई rate होगा, नहीं सर, वहां तो कुछ और हो सकता है, तो simple से दो transaction करना है, जहां सस्ते में भी करा, वहां से खरीदो, और महगे में बेश दीची, कोई बता रहा है, suppose इंडिया में और US में, dollar क्रेट, इंडिया में 80 रुपे 50 पैसे, यहां 80 रुपे 90 पैसे, बताओ कहां से खरीदोगे, कहां बेचोगे, सर, इंडिया से खरीदेंगे, US में बेचेंगे, और 40 पैसा, एक डॉलर पे 40 पैसे का फाइदा, this is spot market arbitrage, कुछ नहीं करना, arbitrage नहां सर, हाँ सर, we'd ask दिया है, इसके थुरू कर लेंगे, बहुत जदम सके नहीं है, सम्में करवा चुका हूँ, कहां सस्ते में विक्रा सर यह आता है, कि यह नहीं आता न, इसलिए तो मैं जल्दी-जल्दी निकल रहा हूँ, इसमें हम मैनत कर चुके, question number 31, एक बार देख लेना, अच्छा question है, question number नहीं, example number है, important भी लिखवाया है, आ सकता है, इसे, भी यूएस में, रेट दिया है, रुपीज पर डॉलर, साट रुपिया, और डॉलर पर पाउंड, 1.50, कहां का रेट है, यूएस का रेट है, on the basis of above action rate, what should be the price of pound in India, इंडिया में कौन सी काना यह से चलती है, रुपिया, तो वो क्या कहना चाहता है, सर, वो यह कहना चाहता है, भाई, कि इन रेट्स को देखते हुए, इंडिया में, पाउंड का price क्या होना चाहिए, मतलब सर, सीधी बात, cross rate नेकालना, इंडिया में, मतलब रुपीज पर pound, रुपीज उपर दिया, पाउंड ही सर, सीधा multiply हो जाएगा, ही है, और multiply होके आगे, एक pound 90 रुपे का होना चाहिए, कहां होना चाहिए, इंडिया में, पर यह rate है कहां का, होना चाहिए, और है में अंतर है, यह rate है कहां का actual, यह rate है तो US का, और no arbitrage में क्या होता, जो US में rate है, वही इंडिया में होना चाहिए, मतलब यह rate इंडिया का नहीं निकला, यह rate जो निकला है, वह निकला है, actual rate है US का, और हमारे हिसाब से यहीं इंडिया में होना चाहिए, पर इंडिया में तो या रेट 80 रुपए है तो क्या करोगे पाउंड इंडिया से खरी देंगे यूस में बेचेंगे 10 रुपए का फायता यही आर्विट्रेस मजा कोश्चन नमबर 32 इसको ट्राइंगुलर आर्विट्रेस भी बोलते है इसको ट्राइंगुलर आर्विट्रेस भी बोला जाता है और मैं बड़ी आसानी से रूट पता करके बता सकता हूं कि कैसे करना है पर बेकार में इन सब चीजों में टाइम बरबाद ना करोगे तो ज़्यादा चाहिए इससम मैंने बताया हूं करवाया हूं और अभी रिवीजन का समय है तो काम काम की बात कर रुपीज पर डॉलर दिया डॉलर पर पाउंड दिया पाउंड पर रुपीज दिया और कह रहा है कि आपके पास एक लाख रुपए है क्या आर्विट्रेस पॉसिबिलिटी है अब ध्यान से समझे हमारे पास क्या है एक लाख रुपए और एक लाख रुपए लगा कर अगर हम एक लाख रुपए से ज़्यादा कमा लिए है कार्विट्रेस तो सर्फ कहां चले हमारे पास क्या रुपिया तो सर्फ पहले ना एक काम करो इंडिया में जाओ इंडियन बैंक के पास और वहां रुपिया देकर डॉलर ले लीजिए बिल्कुल सही अब आपके पास कौन सी करेंसी आ गई डॉलर फिर इस सर्वले यूएस पहुचिए वहां डॉलर देकर पाउंड ले लीजिए पाउंड आ गया UK पहुचिए वहां पाउंड देकर रुपिया ले लीजिए अगर रुपिया आपका एक लाग से जादा है तो आरिविट लीजिए यहां फिर दूसरा रूट है कि पहले आप UK पहुच जाई है क्या लेकर रुपिया लेकर रुपिया से पाउंड पाउंड से डॉलर डॉलर से रुपियस मैंने आपको बताया था किसी एक रूट में प्रॉफिट हो सवाल है कि वो रूट कैसे पता किया जा सकता थो मत करो मैं करवा चुका हूं और जो बच्चे मुझसे पहले क्लास लिये हुए उनको पता है कि सर रूट बताते थे कि यार ऐसे पता लगाया जा सकता क्रॉस रेट के मादियम से टाइम बरबात करना है आई सी ए आई भी नहीं करता है तो ना मेरी बात सनजना है आपके पास करेंसी कौन सी है रुपीज ही आपको दिया रहेगा कभी भी याद रखना रुपीज से ही स्टार्ट करना है आपके पास जो करेंसी बताएगा उसी से स्टार्ट करना और वहीं पे खतम करना तो पहले रुपीज से डॉलर डॉलर से पाउंड और पाउंड से वापस रुपीज रुपीज से डॉलर, डॉलर से पाउंड pound से rupees रूपीस से ही start होना है और rupees पर ही खत्म होना है और या फिर दूसरा route क्या हो सकता था तर रूपीस से pound सही pound से dollar और dollar से वापस रूपीस अगर आप 1,00 रूपए खर्च कर रहे हों तो एक लाग से ज़्यादा आना चाहिए और किसी भी एक रूट में एक लाग से ज़्यादा आएगा यह तो final है कौन से रूट से आएगा भाई साब कैलकुलेटर उठाओ और करो इसको चेक करते सुना दिहां से एक लाग से एक लाग लगाया तो एक लाग से ज़्यादा आएगा हमारे पास क्या है रूपीज तर यहां से स्टार्ट करें एंडिया से एक लाख है रूपीज एक लाख रूपीज है और डॉलर का रेड दिया है बोलो क्या होगा डिवाइट यह इतना तो आना चाहिए है डॉलर आ गया है 165.89 मैं पहले कैल्यगूलिटर में चेक करूं 8 and 9, 0 मतलब sir loss हो रहा है, yes तो किस route पे profit है, इस route sir check करके देखिए कि नई check क्यों करना है, पक्का profit है इस route पे अब लिखना है, start कर दीजिए और sir इसी में आ गया तो पक्का फिर ये करने की जरूत नहीं ये तो loss ही है, फिर लिखना है, start कर दीजिए मतलब आपको एक ही बार करना इसमें loss आ गया, मतलब इसी में gain है और हम लिखना, start करेंगे मतलब हम कहां से जाएंगे, हम UK से जाएंगे सेयार हो तो sir UK से पहले क्या खरी देंगे, वहां से pound खरी देंगे आपके पास क्या है, rupees 1,00, और रुपिया का rate दिये तो multiply होगा, एक लाग इंटू ये तो sir ये आ गया है, pound बारो सुपिया pound है, pound का ही rate दिये तो sir multiply हो जाएगा, ये आ गया है dollar dollar के फिर multiply हो जाएगा ये वापस आ गया, rupees लग आया कितना, 1,13,000 माइनस 1,00, तो answer आ गया 137 आ सकता है, पहले तो question आप भी जाते थे, 4 नंबर के, 5 नंबर के, पर अभी MC की उसका बनता है, बहुत ज़्यादा मुस्किल है नहीं cross rate के माधियम से भी आप बता सकते हूँ, कि बताना ही नहीं चाहता जो बताना था, वो class में बता चुआ यह सब दिख रहा ना, से अब हम cross rate करके देखें ओके, example number 33, bid और ask लेके bid और ask लेके, example है, question भी है तो sir question करवाना ना, example क्यों करें तो triangle start करे, question, yes, बात किसकी हो रही, spot market, arbitrate sir, यह question करने की जरूरत नहीं है, छोड़ दे इसको यह IC AI का question नहीं है, बाहर का लिया हूँ, खोड़ सकते यह वाला question करना पड़ेगा भै अब सवाल है sir, यह rate से दे रखा है और आपके पास है dollar sir, यह क्या हमारे module का question है, yes, TYK 13 तो प्लीज कर ले न, अच्छा question है कुछसे बड़ी बात है sir, यह दिया क्या है, generally मैंने कहा कि यह generally ऐसे दिया रहता ना, तो इसको हम one लेते हैं इसका मतलब, sir, $1 is equal to 48.3 हाँ, होता है, तो इसका मतलब यह one है इसको one ले नहीं सकते हैं, तो अजीब सा नहीं लगेगा, एक रुपिया बराबर इतना $1 अजीब सा लगेगा तो sir, हमको इसको one लेना है, और फिर आग बंद करके सब इधर one हो, फिर यह मत सोचना कि यह उल्टा दिया, तो यह सीधा दिया होगा, इसके विशे में सोचेगे, नहीं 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 एक के विशे में सोच लिए ना, यह one है, तो फिर यह भी one होगा, यह भी one होगा इसको मैंने ठीक से लिख लिया आपके पास से डॉलर, तो आपको स्टार्ट कहां किसे करना है, डॉलर से खतम कहां भी करना है, तो पहला रूट क्या होगा, डॉलर से रुपिया, रुपिया से पाउंड, पाउंड से डॉलर, या फिर डॉलर से पाउंड, पाउंड से रुपिया, रुपिया से वापस प्रॉपिट है, और आपके पास कितना है, सॉलाख रुपय, श्टार्ट कर सकते हो, चैक करके देखे क्या है, चलो, सॉलाख, तो सॉलाख, क्या है, डॉलर, तो डॉलर का यह rate दिया, इन्टू 48.30, यह क्या गया है, रुपिया, तर पाउंड का rate दिया है, डिवाइट, यह क्या आगया है Pound पर सर्फ Pound का ही रेड दिया तो Multiply यह 100 लाख से ज़्यादा आगया है 10 लाख है कि 100 लाख है देख लेना और यह आगया 1 1 ठीक है तो सीधा इसी पे गेना चाहेगा बत खता पर सीधा लिख देना तो Question No.7 खतम हो गया हमारा Question No.8 यह तो कठी कर दो जब अच्छा Question क्या करो Question No.9 यह भी कठी कर दीजिए I.C.E.A. का कोशन नहीं ओके तो दो पॉइंट किया हमने एक बेसिक किया और एक किया Spot Market Arbitrage अब आगे चले अब बात है फावर्ट कॉन्फरक्ट forward contract क्या है कुछ नहीं है भी अगर हम इंपोर्ट करते और हमको जो payment करना वो आज नहीं करना हमको जो payment करना वो दो महने बात करना तो से दो महने बाद अगर US वाली पारटी को पैमेंट करना है तो एक बात का डर है किस बात एक डॉलर का रेट बढ़ना चाहें तो उसके लिए यार हम बैंक से एक कॉंट्रेट कर सकते कि बैंक फ्यूचर में हमें आप डॉलर कितने का दोगे एक लाग डॉलर कितने का दोगे आप बता दीजी देए बस और कुछ नहीं ओके है तो इस पे एक दो एक्जामपल होना जरूरी है क्योंकि उसके बिना काम फार्व यह इंपोर्टन टॉपिक है इससे कॉश्चर आ जाता है लिखवा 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 लिखा है इंपोर्टन देखे जान रिज़ अच्छे से करना इसपोट रेट का मतलब क्या होता है आज का रेट अगर हम आज डॉलर खरीटे निखा इंपोर्ट प्रोसीड 1,000,000 डॉलर इसमें नहीं लिखा था कोश्चर में पर मैंने लिख लिया और मैंने समझाया भी था क्या इंपोर्ट किया तो हमको payment करना है राम को payment करना है किसे payment करना Mr. A को 1,00,000 डॉलर तीन महने बाद आज rate क्या है तर आज rate है अगर हम bank से डॉलर खरीदने जाएगे तो bank बेचेगा 71.25 किस बात तरद पर आज तो खरीदना नहीं हमें कब खरीदना है future में तीन महने बाद किस बात का डर है रेट बढ़ना जाए आपको क्या लगता है कि rate क्या हो जाएगा और मेरा अनुमान है किसका राम का अनुमान है कि rate हो जाएगा 74 ओ हो और राम ये सोसरा ये भगवान मुझको loss हो सकता कितने का loss हो सकता क्या अनुमान है कि rate 74 हो सकता तो कितने रुपे का loss हो सकता expected loss निकाल सकते है एक लाग इंटू वैसे आज ये होता इन दोनों का difference इंटू एक लाग कर सकते हो पर नॉर्मल अगर करें तो नॉर्मल ICAI टाइम पास करता और हम भी करेंगे वो क्या करता है वो किता अगर हम आज डॉलर खरीदते हैं तो हमको मिलेगा 71,25,000 और अगर हम आज नहीं खरीदते हैं और hedging भी नहीं करते हैं तो हमको जो डॉलर मिलता है मिलेगा वो तो 74 के हिसाब से मिलेगा तो बताओ expected loss कितना हुआ सबसे पहले expected loss पूछ़ए और expected loss निकाल लिया ऐसे अलग-अलग करके बताता है हाला कि आप गयरों इन दोनों की बीच का डेफरेंस इंटू 1,00,000 वो भी चल जाएगा कुछ जगा ये पूछता है expected loss दो लाक पचित तराज अब बैंक कहता है कि सुनो ना राम आप एक काम करो हमारे सब कॉंट्रेट कर ले हम आपको तीन मैने बाद डॉलर देगे बेचेंगे और हमें हम आपको बेचेंगे 72.50 में इसको बोला जता है फॉवर्ड रिट क्या राम को पावर्ड कॉंट्रेट कर लेना चाहिए तो सवाल ये है कि मैं कहुँगा कि हाँ जी करो चाहे आपका expected कुछी भी करो हैच करो क्योंकि आपका tension तो खतम हो जाएगा पर वैसे जवाब नहीं देना होता इट मेंस जवाब देने के लिए आपको expected आपका क्या लग रहा आपको अब मैं कुछ को लग रहा बढ़ेगा बढ़ेगा वही तो चलो ठीक है 72.50 में कॉंट्रेट कर लीजी दिक्कत क्या है तो क्या कॉंट्रेट करना चाहिए यस क्योंकि जो आपको पैमेंट करना अगर आप हैजिंग नहीं करते तो ज़्यादा पैमेंट करना पड़ेगा तो क्या लिखोगे expected spot rate is more than forward rate कोई मैंने लिखवाया होगा जैसे expected spot rate is more than forward rate थैंस राम सुद एंटर इंटर इंटर अब आगे क्या अब आगे सुनो धियान से अगर हाँ तो बतलाईए हैजिंग करके या forward contract करके आप कितना पैसा बचा लो की अब यहाँ ध्यान से काम करना ICAI क्या करते ICAI हलाकि मैंने example में किसी और तरीके से करवाया है ICAI ऐसे नहीं करते ICAI फिर comparison करता है 71.25 का 72.5 फिर loss निकालता है loss तो अभी भी है अगर forward content करते हैं तो भी loss है 72.50 minus 71.5 फिर भी loss है कितने का 1,25 अगर हम hedging करते हैं तो 1,25 जार का loss है इसकिस के बीच में comparison किया 71.25 और 72.50 जबकि हम hedging नहीं करते हैं तो भी loss है और कितने का 2,25,000 तो sir loss तो कम कर दिया आपने 2,75,000 minus 1,25,000 sir answer आ रहा है 1,50,000 का आपने loss 1,50,000 ही आएगा ये मैंने direct किया है ICAI में फिर से वो रहों ऐसे नहीं ICAI कभी भी फिर से सुन लो, सुन लो, रटवा रहा हूँ जरूरी है जब बुलेगा expected loss तो sir is port rate और expected response फिर बुलेगा कि saving in loss तो फिर करता हूँ is port rate और forward rate और यहां भी loss निकालता है और यहां भी loss निकालता है और कहता देखो loss कम खो गया hedging की वज़ा से loss कम ऐसे ही करना है ऐसे नहीं करना मैंने जो करवाई उमेने question मैं करवाई हूँ proper करवाई ठीक है जी कैसा चलियाँ के अब यह example दो करीड होगे इसमें मैं time बरबाद नहीं करूँ यह भी कर लोगे मैं सिधा question पर आऊं क्या एक example और होना जाए अच्छा premium यह discount यह भी important है premium मतलब dollar महगा हो रहा है आज dollar 80 और तीन मैने बाद जो bank बोल रहा है dollar 82 का मिलेगा तो dollar महगा होगे तो वो percentage की हमको जरुरत पड़ती है formula बड़ा simple है power rate minus spot rate और base में तो spot rate ही आना है कि यार आज की rate से dollar कितना महगा होगे into 100 और हमें per annum basis पे दिखाना पड़ता है इसलिए period into 12 तो इसकी कहां जरूरत पड़ेगी पड़ेगी आगे IRP आएगा PPP आएगा बड़े-बड़े topic है वहाँ इसकी पक्का पक्का जरूरत पड़ने वाले ओके तो ये भी topic है इस पे भी एक-दो question हो जाएगा तो समझ में आएगा spot rate दिया है two month forward rate दिया और six month forward rate भी दिया वह किकाम का नहीं है और ये bit का दिया ask का दिया और premium या discount in dollar और rate किसका दिया है dollar कही दिया ज़्यादर चिंता नहीं है चिंता मालू में कब आएगी फिर से तुनो problem कब खड़ी होने वाले rate डॉलर का दिया है premium या discount rupees में मांग रहा है तब दिक्कत होने वाली है पर खेर अभी कर लेते कैसे करो के 71.45 minus 70.25 divided by 70.25 into 100 into 12 by 2 answer आजाएगा प्ली आप चेक कर ले ना बड़ा सिंपल सा टॉपिक है इस पर टाइम बरबाद नहीं कर सकते हैं ये वाला example important example number 38 important देखे तर इसपॉट ट्रेट दिया है और फावर ट्रेट दिया है premium discount dollar में मांगा तो समस्या ने तो simple है 71.25 माइनस 70 रुपिया 45 पैसा divided by 70.45 into 100 into 12 by 3 रुपीज में मांगा है तो formula उल्टा लग जाता है रेट किसका दिया है dollar का premium या discount किसमें मांगा है रुपीज में तो फिर सुनो मैंने derivation किया मैं derivation पे नहीं जाना चाहता काम की वा और रेट मेंने बताया जैसे मैं F-S कर रहा था ना यहां हो गया S-F उल्टा और S की जगह क्या आ गया F इट मिन्स सीधा लिया 70.45S मैंनस F डिवाइड बाइ F इंटो 100 इंटो 12 इसे डिसकाउंट इन रुपीज और यह सर आया कैसे तो यह derivation मैंने करवा रखा यह derivation आप चाहो तो यूज करना चाहो तो मत करना आपकी मत जी इजे important है यह थोड़ा सार सर याद रखना जरूरी है हाँ जी बिना याद रखे काम नहीं होगा पर सुनो अगर प्रीमियम डॉलर का ही रेट दी और डॉलर डॉलर में ही मांगा तो एक्च्वल में फॉर्मूला यही है भाई यही है F माइनस S बाइ S लेकिन याद जब रुपीज में मांगा है तो एक ही तरीका या तो इसको उल्टा कर ले या तो सिंपल से डेरिविशन से मैने heli निकाला तो वह आया किसे रुपीज में मांगा है F माइनस S की जगह जाएगा S माइनस S S की जगह जाएगा F ते डैरी विशन से मैंने करवा थी चीक है ओक्ये ले आगे चीक है फिर तो ये बन जाएगा अचा अब यार चीजे आती है कि यार कभी कभी ना बैंक ना सीधा जब उसे फावर्ड पूछो ना फावर्ड डेट क्या चल रहा भाई बैंक तो वो सीधा नहीं बताता वो स्वैप पॉइंट से बोल देता है पीप वगेरा होता है वो बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है सिंपल सी बाद स्वैप पॉइंट होता क्या है स्वैप पॉइंट कैसे काम का तो बात है कि अगर ये 10 और 15 मतलब इसपॉइंट दे दिया है और फावड रिट के लिए सिर्फ स्वैप पॉइंट से बोला है 10 और 15 मतलब सर पहले काम है और फिर जाता है यस असेंडिंग ओडर में है तो फावड रिट निकालने के लिए प्लस कर दिते हैं और सर अगर डिसेंडिंग ओडर में है तो क्या कर देते हैं माइनस कर देते हैं समझते हैं समझा रहा हूं समझा रहा हूं काम की चीज़े ये बार-बार आएगा आपके कोश्चन में इसलिए इसको समझना जब रूपीस पर डॉलर दिया है और ये 45 क्या है सर इसको ठीक से लिखो 60 रूपे 25 पैसे और 60 रूपे 45 अब वन मन्त हमने का बैंक बैंक वन मन्त फावर डिट कया चल रहा हूं उन्होंने का 10 और 15 10 और 15 हमको क्या करना पड़ेगा सर ये कम है ये जादा तो सर प्लस करना पड़ेगा वो प्लस किया याद रखना ये पैसा जैसा होता पीछे से प्लस करना होता तो मैंने प्लस किया अब बैंक बैंक 2 मन्त फावर डिट क्या चल रहा हूं उन्होंने बताए 25 पंदरा 25 पंदरा है तो माइनस करना पड़ेगा forward rate निकलने के लिए minus ascending में है तो plus, descending में है तो minus question number 41 41 example number मैं question बोल रहाँ, example report rate है, ही चार डिजिट में है और swap दिरेगा 30 यहाँ आएगा और 60 यहाँ आएगा, मैंने का पीछे से मिला 30 और 60 और ascending order में तो क्या हो जाएगा, plus और 40 और 70 तो 100% 40 यहाँ आथा, 70 यहाँ आथा, पर पैसा सब्द लिखा है और पैसा सब्द लिखा है, तो मैंने का फिर आपको पीछे से नहीं मिला आपको 40 divided by 100 40 पैसा है, तो रुपिया में convert करो, तो 40 divided by 100, 0.4 तो फिर मैंने यहाँ 0.4 और 0.7 लिखा, this is most important पैसा लिखा है, तो divided by 100 ही होगा फिर आपको पीछे से मिलाना है कि क्या करना, कुछ नहीं, divided by 100 कर दे इतना काम का नहीं है यह वाला, यह वाला काम का है this is important, क्योंकि इससे 2-3 question है 2-3 question है dollar per pound दिया है, ठीक है और 2 months वह 0.35, 0.45 cents दे रहा है cents का मतलब क्या होता है, पैसा तो कुछ बच्चे क्या करते, 0.35 add कर देते, वो गलती हो जाएगी मैंने का, पैसा सब्द लिखा होगा तो divided by 100 करना पड़ेगा और मैंने 0.35 divided by 100 किया तो यह आ गया, 0.0035 और यह plus हो जाएगा important है, cents लिखा है मतलब divided by 100 करना ओके ज़र, start करें यस, यह वाला question तो काम का है नहीं question number 11 से start करते हैं और किस्मत देखो यह आप AFM module जो है उसमें भी TYK 11 लिखा हो start करें, यस इस topic में time लगना था करीब-करीब 200 pages होगी है न इसमें से अभी तक हमारे कितने pages यूज होगे, 88 pages यूज होच चुकी है, notes मतलब यहर forex में, जो forward cover है, वो उसके बड़े सारे questions है, हाँ ची, forward cover के questions करते हैं एक बार okay following two way quotes appear appear in the foreign exchange sport trade दे रखा और two month forward trade दे और sir, यह rupees per dollar इस पर dollar exam में आया हुआ यह question है यह sport है, bid ask और यह two month forward how many dollar should a firm sell to get 25 lakh after two month मतलब sir, यह वाला पूच रहा है क्या पूच रहा है कितना dollar हम bank को बेचे की 25 लाक रुपए हमको मिल जाए, मतलब bank dollar खरीदेगा 47 खे, rate दिया है, dollar का यह दिया है, तो sir divide हो जाए how many rupees is the firm required to pay, हमको dollar खरीदना है bank से, इस पर to opt in dollar sir, हमको dollar खरीदना है, तब bank dollar बेचे गा, dollar 2 lakh into 46.25, तो यह आगया, 92 lakh रुपए आगे चले, दिखा, assume the firm has dollar, पूले firm के पास 69,000 dollar रखा हुआ है, ठीक है भई, current account में, current account में तो interest मिलता नहीं है, और अगर आप उसको आज, आपके बस रखा हुआ है, 69,000 dollar bank में रखा हुआ, current account में, पूले आप आज ही उसको convert करवा लीजिए, और उसको, रुपिया हो तो आपको 10% interest मिले, या तो बोले, आप 2 मेने बाद convert कराना, देखते किसमें ज्यादा रुपिया मिले, आज convert कराएंगे dollar है, मतलब bank dollar खरीदेगा 46 के सब, अगर उसको in cash करवा देखते आज, इतना रुपिया हमको आज ही मिल जाएगा, 31,74,000, और उसको bank में जमा करेंगे 10% के सबसे 2 मेने के लिए, तो हमको इतना रुपिया मिलेगा, उसके अपक्छा, उसको bank में ही रहने दू, और 2 मेने बाद bank क्या करेगा, dollar 47 के सबसे convert करोगे, तो इतना रुपिया मिलेगा, बताओ किसमें ज्यादा पैसा मिल रहा है, सर, in cash after 2 months, एक अच्छा कोशन है, तो देखना पर, चले अगे, कोशन नमबर 12, वैसे ही था, दोनों कोशन, बस यहाँ बच्चे confused हो गया थे, 2 month spread लिखा था, तो बच्चों ने सोचे, यह spread लिखा है भगवान, यह एक्जामें आये हो था, spread का क्या करना, कुछ नहीं करना, प्लस कर देना, रैर से, कोशन नमबर अधिया, एफे मोडूल का है, यस, एवाई के 15, मार्च 2009 में, मल्टी नेशनल इंडूस्ट्री, मैग दा फॉलिंग असेस्मेंट अप डॉलर, मार्च 2009 में कोई कमपनी है, और वो एक अनुमान लगा रही है, कि 1st September को डॉलर का रेट क्या क्या हो सकता, पर पाउंट, यह भ प्रोबाइबलिटी दिया है, ठीक है, तो आपसे मांग क्या रहा है, सबसे बहले मांगा, एक्सपेक्टेड स्पॉर्ट तो एक्सपेक्टेड हम क्या क्या नहीं निकाले, बहुत सिम्पल है, किया जाएगा 1.81, ठीक है, इट मिन्स पाउंड का रेट, 1.81 हो सकता है, 2009 में 6 मंद फाउंड रेट है, 1.80, बैंक वाले से बात कर, क्या रेट चल रहा है, उन्होंने का या 1.80, हमने का ठीक है, और हमको पाउंड आने वाला, तो बताइए, हम उस पाउंड को, क्या फाउंड रेट पे बेचना चाहिए, अगर हम फाउंड रेट पे बेचते, तो अच्छा क्या चाहिए, हमें फाउंड कवर नहीं करना चाहिए, हम कम क्यों ले, हम ज्यादा ना ले, ठीक है, कोई कहाने लिखा है, देख ले ना, ये कोशन भी अच्छा है, कोशन नमबर 14, ये कोशन important है, क्योंकि रिपीट हुआ है कई बार, ठीक है, तो अच्छे से करना अपड़े, कोशन नमबर 14, देखे, अच्छा कोशन है, ये क्या TYK6, तर मतलब ये भी AFM module का कोशन है, येस, TYK6, अच्छा कोशन है, बार-बार वोड़, ओके, त्यार हूँ, देखा है, JKL Limited, एन इंडियन कंप, एक्सपोर्ट किया है, CPY 10,00, export किया तो मिलने वाला होगा, येन मिलने वाला है, 10,000, कोई दिक्कत की बात नहीं है, एक्सपोर्ट किया है, तो येन मिलने वाला है, 10,000, कम मिलने वाला है, 31 अगस्त को मिलने वाला है, Japanese yen is not directly quoted against rupees, आप हो ये और येन का रेट रुपीज पर ये नहीं दिया है डायरेक्ट कोट की बात कर रहा है रुपीज पर ये नहीं दिया तो सर हमें रुपीज पर ये निकालना पड़ेगा कि बोले डायरेक्ट नहीं दिया है बोले इंडारेक्ली बहुत सारी चीज़ दिया दो तिन करेंसी दिया उसके साब से हमने का दिया क्या क्या है बोले आई एन आर पर डॉलर दे रहा है आप यहां समझना है यहां दिक्कत है यहां दिक्कत है ऐसा देखने से यह लगता है क्यार ये वन होना चाहिए ऐसा देखने से ये लग रहा कि ये वन होना चाहिए पर थोड़ा सा दिमाग चला बोल कर देखों कैसा लगेगा एक रुपिया बरावर सवाली पैदा नहीं होता ऐसा देखने से ये लग रहा पर यहां तो रुपिया दिया है ना तो सर ये पक्का है ये जो है ये रुपीज पर डॉलर है और ये जो है ये डॉलर येन पर डॉलर है और हमें क्या चाहिए हमें चाहिए रुपीज पर येन बहुत सारे बच्चों का कोश्चन है कि सर रुपीज पर येन क्यों येन पर रुपीज भी तो निकाल सकते हो नहीं कर रहा हूं पर आप खुछ सूचों कि ज़्यादा कमपरटेबल क्या होगा हमको येन जो आ रहा है उसको बैंक को बेचना है तो येन का रेट निकाली जी बात कता हूं तो ये क्या दिया है सर ये दिया स्पॉट रिट और इसकी मदद से क्या रुपीज पर येन निकल सकता है सर रुपीज उपर है मतलब वन से डिवाइड नहीं करना ये नीचे चाहिए सर इसको वन से डिवाइड करना पड़ेगा बिल्कुल निकल जाएगा और निकल गया ये 0.6080 पॉन से रेट निकला इसपॉर्ट ठीक है और एस्टीमेटेड का मतलब एकस्पेक्टेड एस्टीमे चाहता है रुपीज पर ये निकल गया अब एकस्पेक्टेड इस पॉर्टेट के विसे में सुना क्या बोल रहा है यहां लिखा है पुले डॉलर के अगेंस में जो रुपीज है वो हो जाएगा 65 लिख लिया भाई और जो ये न हो जाएगा वो हो जाएगा 124 वो भी लिख पर यहां एकस्पेक्टेड लवस मंग रहा मैंने क्या बताया था कि इसपॉर्ट इस पॉर्टेड आपड इस पॉर्टेड कि वह जो ऊंतलावラ मुझे लॉस कि पहले ये वाला लोस निकलना पड़ेगा spot rate and forward rate का loss निकालना पड़ेगा और फिर बताना है कि देखो loss हमारा इतना कम हो गए पहले नंबर पे cross rate निकालना था निकाल ली अब मुझे क्या करना expected loss इसकिस के बीच में spot rate and expected spot rate पहले मैंने का यार ये 10 लाख ये 10 के rate दिया तो spot rate से multiply कर दिया multiply कर दिया expected spot rate से तो मैंने का यार 8,38,000 रुपए का 8,38,000 का मुझे loss होगा पर अगर मैं forward cover करता हूँ तो मुझे loss होगा 54,000 का तो बताइए मैंने loss कितना बचा लिया 7,84,000 तो क्या मुझे forward cover करना चाहिए अब question ये है कि आपने forward cover कर लिया मानलो और आप पहुझ गया 31 अगस्त को और उस दिन ये rate हो गए तो बताइए forward cover करना अच्छा हुआ कि वुरा हो फिर क्या हुआ फिर हमने निकाला और ये rate आ गया पॉइंट फिर हमने loss निकाला वापस इस पॉट रेट और कौन सा वाला rate एक्चुल रेट और उससे भी loss आ रहा है एक लाक तीन आ जा रहा है अच्छा हुआ कि हमने forward cover किया तो forward cover is justified ये आपको इतना सार वैसे तो यार calculator में हो सकता हो सकता है तब presentation ऐसी दिखाना पड़ेगा देख रहे हो ना हाल presentation का presentation important है भाई कुछ भी कर लो presentation important है most important question please करना है इसको question number 15 और क्या ये भी module का question है yes ये है TYK 70 पड़े ये question पढ़ने में ना अजीब सा लगता है और please पढ़ना पढ़ा है का a company operating in Japan has today company कहां operate हो रही है जापान और sales किसको कर रही है Indian company को sir ये जापान और ये sell कर रही है किसको Indian company अब सवाल है कि आप जापान के लिए काम कर रहे हैं कि इंडिया के लिए काम कर रहे हैं ये आगे पता लगेगा और तीन मेहने बाद payment करना तीन मेहने इंवाइस amount कितना एक सो आट लाकी है इंवाइस है इंवाइस जो बिल बना है वो येन में इसने sell किया तो Indian company देने वाली एक सो आट लाकी है अब ध्यान से समझना बहुत सारे बच्चों के सरह हम जापान के इंगल से सूचेगी इंडिया के इंगल से सूचना अगर मैं जापान के इंगल से सूच हूँ तो इसको तो येन मिलने वाला है इसको कोई रिस्क है क्या अगर मुझे येन ही मिलने वाला है तो काय का रिस्क रिस्क किसको है इंडियन माले को क्योंकि इसको येन देना है तीन मैने बाद येन महगा हो गया तो इसको रिस्क गया है तो वो इसी के एंगल से सोचना है हमको 100% और आगे बताया अभी और वोले इस पॉर्ट रेट एक्विविलेंट तीस लाक रुपए तीस लाक रुपए के अब इस पॉर्ट रेट में दिक्कत क्या है ये स्पॉर्ट रेट होगा है आगे बात करता अब दिक्कत क्या है अब दिक्कत क्या मालूँ मैं, फ़र हमको इस पोटोरेट निकलना पड़ेंगा येस, इसको बर। सरे इस पोट्रियट ऐसे निकाली या फिर निकाले रूपीस पर येन ऐसे निकाले कि ऐसे निकाले अब होसारे बच्चों को अईसा वेलों था क्या फरक पड़ता है ऐसे निकालो चाहिए यिसनिकालो आंसर एक याएगumin नहीं आए कि यहां सब्द लिखा action rate decline हो जाएगा अगर मैं रुपीज येन पर रुपीज लिखो तो रुपीज डिकलाइन हो जाएगा तो अंतर आजाएगा दोनों चीज़ों में भई यहां रुपीज रुपीय हो रहा कि यह नहीं हो उसने यह नहीं बताया उसने बताया action rate decline हो जाएगा तो अब depend करता है कि यह rate यह कि यह rate कौण सा लिखा तो इस पौर्टर इस ऐसे निकालना है वो depend करता कि आगे forward rate दिया है किसी बच्चे का डाउट आया था इस पर और लिखा है इंपोर्टर प्रपोजिस्ट अब बोला सब सब इंपोर्टर के बोला एप्रोप्रीट एक्षन लेने वाला है तीन महने बाद और उन्होंने फावर्डेट बता दिया 3.30 येन पर रुपीज मतलब उसने फावर्डेट दिया है येन पर रुपीज तो हमें ये भी निकालना पड़ेगा येन पर रुपीज फावर्डेट को देखकर में ननुमाल लगा है और एक तरीके से लगा सकता था ये इनका पैमेंट हो रहा है पर उतना में ज़्यादा दिमाग नहीं दोडाना चाहता रिविजन के से थो ये आ गया मेरा कौन सा स्पोटड रिट और ये कौन सा गया एस्टिमेटेड ऑड़ रिफ्ट इस परसने ड्लाइन कि तो सबसे पहले उसने एक्सपेक्टर्ड लॉस पूच्छा है वही अस और अगर हैजिंग इस डन अगर अगर आप हैज कर लेते तो फिर वही अब किस किस के बीच इस पॉर्ट्रेट और फिर लॉस निकालना है और फिर बताना है कि लॉस कितना से विए अच्छा कोश्चन है कोश्चन नमबर 16 हम नहीं करेंगे similar question है कोश्चन नमबर 17 भी नहीं करेंगे similar question है कोश्चन नमबर 18 करना है अच्छा कोश्चन है TY के 23 23 दू मनट का ब्रेक चाहिए मज़े यह बहला कोश्चन देख ले है और question number कौन सा है हमारी book का है 80 और क्या EFM module का question है yes और question number है TYK 23 ये भी question अच्छा है और आज कल आ रहा है पपड़े क्या A company is considering देखल से दिखना ही रहोगा आपको A company is considering its foreign action risk रिस्क को hedge करना है और it has made a purchase on 1st July 2016 which it has to make a payment $60,000 on December 31, 2016 तर कहना क्या चाहता है कहना ये चाहता है कि भाई इसको $1 purchase करना है एक पर्षन है एक company है $1 purchase करना है आज की rate है 1 जुलाई और सर पर्चेस करना $6,000 छे मैने बात और present action rate है $1.65 और बात हो गई है कि हम $64 के इसब से खरीद लेंगे तो टेंशन खतम और उस हिसाब से इसको $60,000 $64 के इसब से मिल जाएगा मतलब $38,40,000 तो forward contract करना पड़ेगा तो company will have to make upfront premium 2% on forward amount ये एक अजीब सी बात है अजीब सी बात है मतलब मैंने आपको पढ़ाया था कि forward contract पे कभी भी premium नहीं देना होता इसमें premium माँग रहा है 2% देना, कब देना है? आज और आज देना है तो उसका opportunity cost कितना लेना पड़ेगा? $20,000 $20,000 rate क्या fix हुआ है? rate हुआ है सर $64 $64 अगर market में $64 से जादा अच्छे मैने बात $64 से जादा है तो ठीक है फिर तो हमको profit है लेकिन अगर $64 से कम हो गया तो भी हमको $64 में खरीदना पड़ेगा तब हमारा loss है और एक loss किस चीछ का है? premium का है तो बोल रहा profit loss निकालो अगर $1 का rate हो जाए $68 तो सर यह तो profit है पहले एक काम करो premium कितना देना पड़ा तर $60,000 into $64 into $2 परशन ही है और उसका opportunity cost मिला कर यह आ रहा है cost of housing premium देना पड़ता premium है premium margin नहीं एक बार गया तो गया पैसा और उसका opportunity cost अब अगर rate $68 हो गया तो सर हमने क्या किया था $64 से बढ़ेगा तो हमको profit ता बढ़ गया तो सर profit है यह $2,40,000 का पर उसके लिए hedging cost लग गया $81,408 तो net profit आ गया $158,59 तो अगर $62 हो गया तो loss है $64 minus $62 $1,20,000 और hedging cost add कर लेंगे तो यह आ गया अगर rate हो गया $70 और $65 तो मेरे ख्याल से अभी यह कर सकते हूँ यहाँ मैंने लिख दिया अच्छा कोशन है $23 करना होगा अच्छा कोशन कोशन नमर 19 कट कर सकते हो यह repeat कोशन कोशन नमर 20 भी कट कर सकते हो हलाक यह कोशन मैंने classwork में करवाया था उसके पीछे यह था expected इसको देख ले ना इसको मैं वापस नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास solution है नहीं वो आपको मैंने home way पे दिया समझा कर कोशन नमर 21 और कोशन नमर 22 एक जैसा है 21 कट कर रहा हूँ और 22 करना पड़ेगा सर हमारी AFM module में है TYK90 देखे एक बार यह कोशन में कुछ है नहीं है बच्चा कोशन है पर थोड़ा एक पॉइंट को लेकर दिख सर Excel exporter है और एक export bill है कितने का है dollar 1 lakh dollar 1 lakh exporter और due कब होने वाला है 60 दिन मतलब सरा 60 दिन में dollar आने वाला है they are worried about the falling dollar order किस बात का dollar का rate कम ना हो जाए अभी क्या चल रहा सर 45.60 the concerned export consignment has been price at action rate 45.50 सर यह क्या कहना चाथ इसके विसे मैं मैं आपको बताया हूँ region जब हमने export किया जो भी मैंने कहा की सुना ध्यान से इसका मैंने region क्या बताया था जब हम export कर रहे थे तो हम देखेंगे ना यार यह इंडिया में कितने का भी कर रहा है suppose इंडिया में 45,50,000 का कितने का तो मैंने का यार कम से कम rate है 45.50 45.50 तो मेरा अनुमान है कि अगर एक यह अनुमान है एक लाख डॉलर मुझे मिलता मैंने उस हिसाब से प्राइस किया ताक कि मुझे एक लाख डॉलर मिले उसको 45.50 के इसाब से convert कर वालो तो 45,50,000 मुझे मिलना चाहिए यह मेरा अनुमान था इस rate के हिसाब से मैंने प्राइस किया था अगर rate कुछ और हो जाता है तो फिर दिक्कत है फिर तो loss हो जाएगा पर मेरा अनुमान था यह अनुमान है अनुमान expectation अच्छा कि rate जो रहेगा वो 45.50 रहेगा उस हिसाब से ही प्राइस किया गया है आके explain मैंने आपको कर दिया था कि इस हिसाब से प्राइस किया गया पर यह कौन सा rate है इस प्राइस किया था यह क्या है जब shipment किया था तब प्राइस किया था इटेल में discussion किया था फावर्ड रेट क्या है 45.20 discount फावर्ड प्रीमियम या discount निकालना है तो FR-S divided by S into 100 365 दिन लेना है तो answer आ रहा 5.34% और प्रीमियम के विसे में कुछ नहीं बोला है कि डॉलर का की रुपीस का तो डॉलर का ही हो अब बोल रहा प्रोबेबल लॉस आप अपरेटिंग प्रॉफिट इफ फावर्ड सेल इस एगरेट ये बच्चों को समझे बनी मेरा ये कहना है जब export किया तो जब export किया तो उस समय जब हमने export किया तो हमने ये मान के चला कि हमने इस तरह से invoicing किया कि हमको एक डॉलर 45.50 का पड़ेगा उसी साब से वो मैंने डिटेल में डिसकुस और सर 45.20 है forward contract मतलब हमारा उनमान था कि 45.50 आएगा पर आरा 45.20 तो सर लॉस हो गया इस इन्टू डॉलर 1 लेक तो सर कितने का लॉस हो गया 30 जब सर इस पॉइंट के लिए प्लीज क्लास देख लेना अगर समझे में ना आए तो वहां मैंने डिसकस किया है कि यह क्या चीज लगेगा आपको तो मैं वीडियो डाल दूगा अगर लगेगा ठीक है question number 26 क्या यह भी important है yes और यह है tyk24 यह भी question अच्छा है एक एक बार बड़े question है following information related to AKC limited ऐसा है कि कुछ electronic devices के कुछ parts export किये जाते है US में Japan में और Europe और जो आने वाला है वो 90 days में आने वाला variable cost दे रखा है selling price दे रखा yen में dollar में euro और जो आने वाला है वो 90 दिन बाद इतना yen आने वाला इतना dollar आने वाला इतना euro आने वाला ठीक है अगर इतना आने वाला है और selling price एक unit काई है तो number of units निकल सकते है आराम से और spot price rupees का दे रखा spot price दे रखा और 3 month forward price दे रखा कहां यू जो का वो बता हूँ advice a case limited by calculate average contribution to sales ratio गोले भाई साब ऐसा करो आप contribution to sales ratio निकालो whether it should और बोल रहा कि बताए foreign hedge करना चाहिए contribution to sales ratio PV ratio बोल सकते है कि बोल सकते तर किसका निकालना अब वो नहीं बताया लेकिन मैं ऐसे समझ रहा हूँ कि अगर हम forward conflict करते है तो पैसा कुछ और आएगा अगर spot करते है तो पैसा कुछ और आएगा सबसे पहले decide यह कर लेते कि कौन से rates spot contribution to sales ratio मतला हमको contribution निकालना पड़ेगा पहले समझ दो अच्छे से sir एक तो हमको variable cost पता लगाना variable cost per unit दिया number of units से निकालना पड़ेगा तो मैंने एक table बनाया है मैंने कहा कि 90 days में इतने आने वाला selling price per unit है तो number of units हो गया है उसको variable cost से multiply किया तो पूरा variable cost आ गया है यहां तक कोई लेकरना अब सवाल यह है कि sales कैसे निकाल वो depend करता कि आप forward cover कर रहे हो यह expected spot तर माल लो हम forward cover यह expected spot rate माल लेते forward cover करते हैं तो आप सोचते हैं तोड़ा yen आएगा sir yes और bank क्या करेगा sir yen खरीदेगा पर rate किसका दिया है बैंक रुपिया बेचेगा तो यह वाला rate यहां भी बैंक रुपिया बेचेगा यहां भी बेचेगा ठीक इटमेंस आपको पहले किस से करना है forward cover से करके देखे और 78 लग यह नहीं और rate रुपिय कर दिया तो divide ही होगा यह क्या किया जो cells है अगर आप forward cover करते है तो मैंने divide करके रुपीज में निकाला ठीक है तर individual नहीं कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा detail पर चर्चा हुई कि individual करना चाहिए बहुत सारी चीज़े मैं कहा रहा हूँ कि उसने जो बोला है उसने सब्द लिया है average contribution to cells rate तो उन्होंने क्या किया सुनना दिया उन्होंने सारी variable cost को plus कर दिया ठीक है अगर forward cover करते हैं तो जितना भी पैसा आएगा उसको भी plus कर दिया और cells में से variable cost minus किया तो क्या आगया contribution और इसके साब से contribution to cells ratio निकाला है वो आया 19.557 अगर hedging नहीं करते हैं तो फिर उन्होंने ये वाला rate उठाया और इसके हिसाब से निकाला वापस तो ये आगया हमारा cells variable cost मालूम है तो contribution आगया और फिर आगया 19.17 और इन दोनों के हिसाब से उन्होंने कहा यार जादा यहाँ है तो contribution to cells ratio higher है forward cover में तो forward cover करना चाहिए हाला कि इस matter पे हमारी बहुत चर्चा हुई थी कि सर हमको इसके लिए forward cover हो सकता है इसके लिए forward cover नहीं हो सकता है तो individual basis पे decision लेना चाहिए था नहीं लिया ऐसे किया total basis पे तो हम भी total basis question अच्छा है ठीक है जी चले आगे कौनसा question था ये ये था TYK24 question number 27 था और भी ज्यादा सुन्दर question है question number 20 क्या ये भी है TYK16 yes TYK16 तेखे yes sir you have following quotes from bank A और bank B ये सब कटा हुआ आपकी copy में अच्छे से लिखा होगा bank A ये लिखा क्या है one dollar is equal to CHF per dollar लिखा और ये क्या होगा dollar per pound है dollar per pound है ठीक है ठीक है बस समझे how much minimum CHF amount you have to pay for one million pound spot क्या कहना चाहरा है सर ये कहना चाहरा है कि हमको one million pound खरीदना है कितना CHF लगेगा सर pound खरीदने के लिए dollar dollar से मतलब सर हमें क्या खरीदना है pay for one million pound खरीदना है तो सर CHF देखके dollar खरीदेंगे फिर dollar देखके pound खरीदेंगे ये ही बात है CHF देखके dollar अब यहाँ सुचना सर बैंक क्या करेगा bank dollar बेचेगा 1.4655 या 1.4660 सर ये बल अच्छा है मतलब सर बैंक A से हम खरीद लेंगे dollar first buy dollar from bank A और कितने में 1.4655 ये ठीक है तो final आ गया हमारा CHF per dollar अब हमारे पस currency कौन सी आगी dollar अब कौन सी bank अच्छी है सर bank pound खरीदेगा ना ने सर बेचेगा bank pound बेचेगा 1.7760 या सर ये वाला इस bank से और फिर हम bank तेर आफटर buy pound from bank B ये कोशन अच्छा है एक जगा एक bank से हम dollar खरीद रहा है और दूसरी bank से हम pound खरीद रहा है कर सकते हैं और ये ये rate मालूम हो गया हमें क्या निकालना है सर हमें निकालना है निकालना है CHF पर pound ओपर CHF चाहिए CHF दिया हुआ है तो 1.4655 पाउंड चाहिए पाउंड दिया है तो multiply हो जाएगा 2.5866 और 10 million pound के लिए हमें लगेगा 25,86 अच्छा ये अच्छा नहीं है इसका दूसरा पार्ट अच्छा है considering the quote from bank A only बोले bank B को भूल जा bank A पर फोक्स करो और आपको निकालना है pound CHF पर pound CHF पर pound what are the implied swap points for the spot and three month point क्या कहना चाहता है कहना ये चाहता है भाई कि आप spot rate निकालिए CHF पर pound सिब बैंक A को फोकस करो और forward rate निकालिए भी डास को दोनों का forward rate निकालिए CHF पर pound और उसके बाद उन दोनों की बीच का difference निकालिए swap अब हमें क्या निकालना हमें निकालना सा CHF पर pound तो dollar dollar कट जाएगा तो सर ये multiply हो जाएगा क्या सबसे पहले बात कर किस की कर रहा है spot CHF पर dollar दिया है क्या दिया है सर CHF पर dollar 1.4655 1.4655 ठीक है और dollar पर pound दिया है क्या दिया है सर 1.7645 ठीक है सर ये भी ठीक है ये समझ में अब bid CHF उपर उपर है नीचे pound पाउंड है bid का bid से multiply कर देंगे और ask का ask से multiply कर देंगे तो ये आ गया हमारा bid और ये आ गया ask कौन सी बात होई है spot ऐसी क्या करेंगे forward पस forward 3 month वाला लेना तो 5 और 10 लिखा है और 25 और 20 तो 5 और 3 सर ये plus हो जाएगा और ये minus हो जाएगा forward rate निकल जाएगा ठीक है और फिर उसके हिसाब से हमने ये rate निकाल लिया ये है forward rate ये है spot rate forward में से spot minus किया तो ये आ गया और swap point आ गया 28 बारा second point बहुत अच्छा मतलब question ही बहुत अच्छा अगर देखा जाए तो question number 30 नहीं भी करोगे तो चलेगा simple सा question है के सर ये speculation वाला है ये तो कर लोगे ये वाला question देख ले न question number 29 हमारी book में TYK20 हमारी book में मतलब AFM module का है TYK20 इसमें करना क्या है सुनो वह दो अलग-अलग market है IMM market मतलब international monetary market वहाँ pound का rate क्या चल रहा है और उसी time पर future एक है forward market forward market बोलूँ यस है forward market है और एक है future market future market में pound का rate क्या चल रहा 1.2806 तो अगर आप का 60 to 500 pound खरीदना और बेचना तो कहां से खरीदोगे कहां बेचोगे 1.2806 में खरीदेंगे 1.2816 में बेचेंगे into 60 तो सर हमें गेन हो जाएगा 62.50 वो simple question है और AFM module में भी डला हो question number 28 क्या ये भी module का question है yes TY के 60 इच्छा सर बड़े बात को an importer customer of your bank wishes to book a forward contract तो import customer है वो forward contract book करना है और कित क्या चाहिए बोले Singapore dollar 5 लाग और कब चाहिए बोले 30 September ठीक है 30 September को सामने वाले person को मैं हूँ bank सामने वाले को चाहिए Singapore dollar 5 लाग कौन सी डेट हुए 3rd September इस portrait on 3rd September ये spot rate दे रखा 3rd September 3rd September को नहीं चाहिए 3rd September को आया चाहिए कब चाहिए 30 October ठीक है सर बास समझे और is portrait दे रखा है यहाँ print नहीं था ये दे रखा है dollar per rupees dollar per rupees तो नहीं होगा इसको हम अच्छे से लिखेंगे तो rupees per dollar ठीक है और ये क्या हो जाएगा जब इसको हमने पहले लिखा rupees per dollar ये भी पहले आजाएगा Singapore dollar per dollar हम कहां के रहने वाले है सर कुछ नहीं दिया है हम को ये देखना कि हमको एक Singapore dollar कितने का पढ़ेगा कब 30 October हमें rate कौन सा लेना है हमको forward rate ये हैं और यहाँ two month वाला लेना पढ़ेगा फिर cross rate करना पढ़ेगा तो पहले rate डिसाइड कर ले कि दोनों रेट सर दोनों ही निकालती है मैंने हम दोनों निकाला हाला कि मैं one से भी काम करवा सकता है पर मैंने दोनों निकाला तो सबसे पहले मैंने ये वाला किया Singapore dollar per dollar ये वाला Singapore dollar per dollar इस portrait मालूम है 1.7058 1.7068 और 9697 लिखा है तो फिर मैंने .0096 और 97 प्लस हो गया तो ये आ गया two month वाला और रुपीज पर dollar spot ले लिया है और 1100 और 1300 मतलब प्लस किया तो ये ठीक ठीक है सर आफाइनल करें importer है अब ध्यान से समझ रहा हूँ पहले rate final कर रहा है इसी में time लगए मेरे पास रुपीज और मुझे bank से Singapore dollar खरीदना है तो रुपीज से सीधा सिंगापूर dollar मिल नहीं सकता पहले रुपीज देखे dollar खरीदना पड़ेगा मतलब bank dollar बेचेगा और फिर bank वापस dollar खरीदेगा एक rate ये आएगा 49.5100 अब यार दिक्कत क्या है क्योंकि यहां margin दिया हुआ exchange margin 5 पैसा तो सर ये इंटर बैंक rate है क्या ये बताया नहीं है clarity से पर margin दिया हुआ है तो margin का तो adjustment करना पड़ेगा और margin का adjustment किया 5 पैसा तो ये आगया 49.5600 ठीक अब यार इसका भी करे क्या यस तो सर इसमें भी margin है इसमें margin नहीं किया है adjustment question यहाँ दिक्कत थी कि question रटना पड़ेगा हाँ जी मेरे हिसाब से margin का adjustment last में आना चाहिए था बात ये है कि यहाँ margin का adjustment ICAI जनरली ऐसे question में essay करता है कि जहां रुपिया है वहाँ margin का adjustment करता है बाकी जगा margin का adjustment नहीं करता है तर फिर से समझाओ दूसरा मैंने क्या समझाया रटवाने के लिए कि देखो भाया पाच पैसा सब्द लिखाया और पैसा कहाँ आएगा जहां रुपिया है यह मैंने रटवाया था पर ऐसे एक question यह ऐसे दो-तीन question है जब भी ऐसा cross rate करना रहे और यहाँ margin दिया रहता है तो ICAI वही adjust करता है जहां रुपीज का quote है मैं दिखवाँ गा अभी तो revision चली रहा है मैं आपको दिखवा दूँगा ठाकि अब रटना पड़ेगा तो उसने इस quote में और मैंने क्या रटवाया था मालूप है यह पैसा सब्द लिखाया ना इसलिए उसने यहां margin adjustment किया और यह तो already customer rate है तो margin adjustment नहीं किया अब हमें को निकालना रुपीज पर Singapore dollar उपर रुपीज है तो सिधा लिखेंगे नीचे Singapore dollar तिया उपर दिया तो once I divide हो जाएगा तो 28.8912 क्या आया यह rate to be quoted to the importer of as you ठीक है question number 31 तर आज की class में बस यह forward cover करेंगे कल की class थोड़ी सी लंबी जाएगी तीन घंटी की जिसमें cover deal से start होगा तो question number 31 एक बार देखेंगे इसको भी ती वाई के 5 है ती वाई के 5 पर देखा है on 3 April 2016 bank code the following dollar और rupees मतलब rupees per dollar दे रखा spot rate 2 months swap दे रखा 3 months swap दे रखा 70, 90, plus 160, 160, minus in spot transaction delivery is made after 2 days generally ऐसा ही होता spot का मतलब 2 दिन बाद ही delivery होता assume spot rate कितना जिस दिन delivery होगी बोले इसको 5 April ले लीजे 3 April है पर पाछ अपरेल ले ले लेजे और एक swap point बराबर इतना ठीट है बोले a certain swap points for 2 month and 15 इसको बोलते broken period forward contract का भी नाम सुनाओगा broken period forward contract spot दिया, 2 month swap दिया, 3 month swap दिया, 2 month forward rate नहीं कल सकता 3 month forward rate नहीं चाहिए हमको 3 month forward rate भी नहीं चाहिए हमें चाहिए धाई महने बात का कैसे निकले वोले swap points निकालो तो बड़ा simple है 3 month swap मालूम है 160 और 2 month swap मालूम है जो बच्चा वो swap जो difference है वो तो 1 month का है 2 month 3 month 2 month का swap मालूम है 3 month का swap मालूम है उन दोने के बीच का difference है हमें तो आदे मैने का चाहिए ना तो 45 और 2 months लब तो हमको मालूम है 70 और 90 जोड दिया 115 और 130 मतलब सीधी सीधी बात किया सर यहां तक हमको मालूम ता 70 और यहां 160 और यहां से यहां के बीच का 90 हमको यहां का चाहिए तो 45 एट करके काम कर दिया और 115 और 138 है तो सर प्लस ही होगा यस और प्लस किया तो यह फावड रेट निकला लास्ट प्रीमियम यह डिसकाउंट मांगा है तो प्रीमियम और डिसकाउंट जनरली हम कैसे निकालते है F-S divided by S into 100 ऐसा कुछ हाँ सर इन लोगों ने कहा कि तो आवरेज रेट लेना जब प्रीमियम यह डिसकाउंट ने कहा अब सर आवरेज रेट क्या लेना आवरेज रेट का मतलाब जो नीचे जो रेट लोगे न वो आवरेज लेना वेस रेट spot rate और forward rate divided by 2 कर बिड रेट निकाल तो अब इनोंने क्या किया average किसका average किसका किया 66.2525 कहा है ये है spot का और किसका किया forward का और average rate निकाला वो ये आ गया ताकि जब base rate लेना है तो ये average लिया अच्छा सर बाकि forward spot वो ये जब base लिया जाए तो average लिया कोशन था कोशन नमबर 10 10 नहीं करवा रहा हूं 10 आप कर लेना यार क्योंकि सारे कोशन नहीं करवा सकता आप कर लोगे कोशन नमबर 2 भी नहीं करवा रहूं repeat कोशन है कभी कर लोगे cover deal कल से start करेंगे कल खतम करेंगे second दो पार्ट से ज़्यादा में time लगना ही था cover deal पे पहुँचे तो cover deal से कल आगे important point है एक तीनी तो point है इसके बाद important फिर तो कोशन नहीं कोशन है cover deal और cover deal के अलावा cover deal के अलावा सर एक्षेंज रेट डिटर्मिनेशन जिसमें IRP PPP होगा और इसके अलावा और एक चीज होगी foreign currency exposure और cancellation comments में एक बार जरूर तो बता देना की speed ठीक है की थोड़ा बड़ा speed से करूँ या फिर ठीक है चल जा रहा है समझे में आ रहा है और ज़्यदा स्लो करूँ स्लो करूँगा टाइम ज़्यदा लगेगा मैं जिमेदा में ओके भाई thank you so much thank you साथ देने के लिए फॉरेक्स का अगला पाट कलाएगा पकाएगा पकाएगा पकाएगा